दोस्तों मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel BYJU'S Exam Prep GATE and ESE Champions Hindi पर। दोस्तों इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, पहले तो माइक ठीक कर लेता हूं भाई, तार टूट जाएगी नहीं तो। ओके, इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, जल्दी से सबके सब लोग कमेंट बॉक्स पे एक बार मेरे को जल्दी से वेरीफाई कर देना, ऑडियो वीडियो फाइन है, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में बता देना, क्योंकि जैसे ही आप ग्रीन सिग्नल देते हैं मैं अपनी गाड़ी, हाइड्रोलॉजी की गाड़ी जो चलेगी ना कि सिर्फ फॉर्मूले के लोड से बल्कि क्वेश्चंस के लोड के साथ भी आज, तो उसको लोड करके मैं स्टार्ट कर देता हूं। धीरे धीरे फर्स्ट गियर, सेकंड गियर और एक्सेलरेटर दबाते हुए आगे चलते रहेंगे। तो सबके साथ एक बार बता दो ऑडियो वीडियो फाइन है, और लाल पीला काला नारा हरा गुलाबी दिल बना दीजिए दोस्तों, ताकि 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 जोशी सर जो सेशन पर आए हैं उनका स्वागत हो सके। ओके दोस्तों, ये पर्टिकुलर सेशन हाइड्रोलॉजी का है और ऑफ कोर्स अन्य सब्जेक्ट्स की तरह हाइड्रोलॉजी में भी आपके पास टेक्निकल सिलेबस गेट और ईएसई में डिफरेंट है, सेम है। तो अगर मैं आज जो पढ़ा रहा हूं, जो बच्चा गेट में एग्जाम देने जाएगा उसको भी वो इक्वली बेनिफिट करने वाला है, गेट ईएसई दोनों को, ठीक है। क्योंकि ईएसई सोम और सॉइल से थोड़ा सा, क्योंकि हाइड्रोलॉजी सोम और सॉइल से थोड़ा सा छोटा सब्जेक्ट है, तो यहां पर थोड़ा काम हमारे फॉर्मूले जल्दी हो जाएंगे, साथ साथ में हमको मौका मिलेगा कि मैं टाइप ऑफ क्वेश्चन भी दिखा सकूं। और दोस्तों मैं गारंटी कभी लेता नहीं हूं, जो मेरे को जानते होंगे, लेकिन हाइड्रोलॉजी का सिलेबस इतना कम है और वैरायटी ऑफ क्वेश्चन इतने कम है, सोम की तरह वैरायटी ऑफ क्वेश्चन या सॉइल की तरह वैरायटी ऑफ क्वेश्चन आपको यहां देखने को नहीं मिलेगा। तो जितने भी मैं क्वेश्चंस फॉर्मूला करा रहा हूं ना, मैक्सिमम चांस है कि डायरेक्ट डायरेक्ट वैसा ही एग्जाम को में भी आपको 12 तारीख को वैसा ही क्वेश्चन दिखे। बहुत सारे लोग ऑलरेडी मेरे को जानते हैं, फिर भी यदि कोई बच्चा पहली बार मेरे को देख रहा है तो मैं अपने बारे में बता दूं उसको, मेरा नाम है सॉरी मेरा नाम है Abhinav Negi. I have 10 plus years of teaching experience, done my MTech from IIT Delhi in geotechnical engineering. इतना रैंक था, ये सब था, ये सब आप फालतू चीज है। ओके दोस्तों, जल्दी से जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यदि अभी तक नहीं किया है, क्योंकि आपकी गेट और बाकी एग्जाम की प्रॉब्लम्स का कंप्लीट सोल्यूशन यहां पर है। तो वन स्टेप सोल्यूशन है दोस्तों आपके पास। सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, और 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 जिस दिन सिलेक्शन हो जाए आप खुद ही अनसब्सक्राइब, अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का सेशन मिस हो जाता है। जो कल हमने मॉक टेस्ट लिया जिसमें आपने इतना बेहतरीन प्रदर्शन दिया और इतना बेहतरीन आपने उसका साथ दिया हमारा, बहुत बच्चों के 80 मार्क्स, 76 मार्क्स, 72 मार्क्स, बहुत बच्चों का लगातार मेल भी आ रहा था मेरे को रात को। उसका पीडीएफ टेलीग्राम पे डाल दिया दिन में ही, उसका दिन में ही टेलीग्राम पर पीडीएफ डाल दिया कंप्लीट 65 क्वेश्चंस का, तो आप उसको भी देख लेना अगर नहीं देखा होगा तो, ठीक है।
जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैक्सिमम दोस्त इससे जुड़ पाएं और इसका फायदा ले सकें। ठीक है, सबके सब दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर कर देना ताकि मैक्सिमम दोस्तों तक ये वीडियो पहुंच सके। फुल हाइड्रोलॉजी होगा भाई, फुल हाइड्रोलॉजी होगा, जैसे अभी तक बाकी सब्जेक्ट होते थे उस तरीके से फुल हाइड्रोलॉजी होगा। ओके दोस्तों, ये है मेरा Telegram civil by Abhinav sir, आप यहां पर मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं। जितना भी मैं पढ़ाता हूं और जो भी आज हाइड्रोलॉजी का फॉर्मूला पढ़ाऊंगा एज इट इज कन्वर्ट करके पीडीएफ आपको विद इन सेशन के फाइव मिनट्स बाद आपको सिविल बाय अभिनव सर पर दे दूंगा। ओके, आपके पास नॉन टेक्निकल की सीरीज चल रही है टेन पीएम पर। ओके, आज भी टेन पीएम पर, आज मेरे ख्याल से ओनकार सर का है, नहीं इंद्रजीत सर का है सेशन, आज इंद्रजीत सर का है करंट अफेयर्स का। ओके, और आपके पास एट फिफ्टीन पीएम पर फॉर्मूला रिवीजन सीरीज चल रहा है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो वन स्टॉप सॉल्यूशन होने वाला है, जहां पे टेक्निकल नॉन टेक्निकल सारी चीजें आपको मिलने वाली है। तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई चैनल, कोई सेशन इंपॉर्टेंट जिसको आप देखना चाहते थे लाइव, वो आपसे मिस ना हो। ठीक है, इसी के साथ दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको बता देता हूं मैं कि कल मैं आने वाला हूं फॉर एवरी ब्रांच की एग्जाम हॉल में जो वो तीन घंटे होंगे उसको हमें बहुत सारे बच्चों के ना यार बहुत सारा डाउट रहता है कि सर मैं पहले वन नंबर क्वेश्चन पे जाऊं, कि सर पहले मैं टू नंबर क्वेश्चन पे जाऊं, सर पहले मैं एमसीक्यू वाले करूं, सर मैं पहले एप्टीट्यूड करूं, सर मैं एग्जाम में अगर मेरे को ऐसा लग रहा हो कि मेरा बहुत सारा बचा है और समय कम बचा है तो अपनी स्पीड बढ़ाऊं, कहीं उससे मेरा फायदा होगा, कहीं उल्टा नुकसान तो नहीं हो जाए नेगेटिव मार्किंग कर कर। तो ये सारे डाउट्स का आंसर कल मैं आपको बताऊंगा कितने बजे, इलेवन फिफ्टीन पीएम पर। दोस्तों ये इस महीने के लिए आपके पास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। रीजन इसका मैं आपको बताता हूं दोस्तों। मान लेते हैं जैसे कोई बच्चा आठ महीने पढ़ता है, कोई दस महीने पढ़ता है, कोई बारह महीने पढ़ता है, मान के चलता हूं मोटा मोटा कि छह महीने किसी बच्चे ने पढ़ा है, तैयारी करी है और एक सौ अस्सी दिन उसने प्रिपेयर किया है, एक सौ अस्सी दिन उसने प्रिपेयर किया है उन एक सौ अस्सी मिनट्स के लिए जो वो गेट में देने वाला है। तो लगभग लगभग गेट में बिताया हुआ आपका हर एक मिनट, उन तीन घंटे में आपका बिताया हुआ हर एक मिनट दोस्तों आपके पास, आपके पास उसके लिए लगभग लगभग आपने आपने एक दिन व्यतीत किया है, एक दिन आपने टाइम स्पेंड किया उस एक मिनट के लिए। तो उस एक मिनट को बेहतरीन तरीके से किस तरीके से आप तीन घंटे को यूज कर पाएंगे वो बताऊंगा मैं कल सवा ग्यारह बजे रात को। ओके दोस्तों, अटेंडेंस कम है आज बहुत ज्यादा, रीजन मेरे को भी नहीं पता है कि क्यों कम है, तो जल्दी से दोस्तों आप शेयर कर देना सेशन को।
और कम है या ज्यादा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरा इंटेंसिटी पढ़ाने का सेम रहेगा। कंटेंट तो ऑलरेडी इसके अंदर है, वो सेम रहेगा ही, लेकिन पढ़ाने का एनर्जी भी मेरा उसी तरीके से सेम रहेगा। ठीक है, शेयर कर देना सबके सब। अच्छा, हाइड्रोलॉजी आज तक कितने मार्क्स का है, अगर मैं उस पर चलूं थोड़ा सा, कितने मार्क्स का हाइड्रोलॉजी आपके पास आया है, तो हाइड्रोलॉजी लगभग लगभग आपके पास ऑन एन एवरेज चार मार्क्स के आसपास आएगा, अगर मैं पिछले कुछ सालों का देखूं। और उन चार मार्क्स के लिए ऐसा नहीं है कि सिलेबस बहुत छोटा है, चार मार्क्स बहुत छोटा है, उसको पढ़ने के लिए, कवर करने के लिए आपको सिलेबस भी बहुत कम पढ़ना पड़ता है। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये जैसे चार मार्क्स है, सॉइल का वन फोर्थ, ये चार मार्क्स आपके पास सॉइल का वन फोर्थ है, सॉइल लगभग सोलह मार्क्स का आता है, हाइड्रोलॉजी में चार मार्क्स बता रहा हूं, लेकिन इसका सिलेबस सॉइल के वन फोर्थ से भी कम है। या उल्टा बोलूं, सॉइल इससे चार गुना ज्यादा आता है, लेकिन सॉइल का सिलेबस इसके चार गुने से भी ज्यादा है, तो ज्यादा स्कोरिंग ये हुआ आपके पास। ठीक है। अच्छा, ओसीएफ इन सब में डिफरेंस क्या है? अगर पानी के सब्जेक्ट की बात करूं तो ओसीएफ में पढ़ते हैं हम सरफेस प्रोफाइल, ओसीएफ में हम पढ़ते हैं सरफेस प्रोफाइल कि आपके पास जो पानी की सतह है, आपके पास जो पानी की सतह है वो आपके पास कैसी रहेगी, with a constant depth that is uniform flow, धीरे धीरे डेप्थ चेंज होगा that is gradually varied flow, या आपके पास डेप्थ बहुत जल्दी से रैपिडली चेंज हो जाएगा, रैपिडली वेरिड फ्लो। तो ओसीएफ में मेन डील करते हैं कि पानी का प्रोफाइल कैसा होगा। एफएम में हम डील करते हैं क्वांटिटेटिव एनालिसिस से, एफएम में हम डील करते हैं सॉरी एफएम में हम डील करते हैं क्वालिटेटिव एनालिसिस से, कि आपके पास क्वालिटेटिव मतलब प्रॉपर्टीज से हमें ज्यादा मतलब रहेगा, सरफेस टेंशन कितना है, विस्कोसिटी कितना है, प्रेशर ज्यादा है कि कम है, इन सब चीजों से हमारे पास ज्यादा फर्क रहेगा आपके पास एफएम में, क्वालिटी से, वाटर की प्रॉपर्टी से। और हाइड्रोलॉजी दोस्तों थोड़ा सा आसान सब्जेक्ट हो जाता है, ओके, क्योंकि यहां पर आपके पास क्वांटिटेटिव एनालिसिस होती है, यहां पे आपको सॉइल के वाटर की प्रॉपर्टी नहीं, यहां पर आपको वाटर की क्वांटिटी से मतलब है, कितना प्रिसिपिटेशन आया, कितना पानी बरसा, कितना पानी इवेपोरेट हो गया, कितना पानी जमीन से नीचे इन्फिल्ट्रेट हुआ, ये सारी चीजें यहां पे इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो रादर देन आपके पास ये क्वांटिटेटिव एनालिसिस, क्वालिटेटिव एनालिसिस के क्वांटिटी से मतलब है, यहां पे मतलब होगा आपके पास एप्टीट्यूड से। दोस्तों फटाफट से सेशन को शेयर कर देना, मैक्सिमम दोस्त अपन को यहां पर चाहिए ताकि उन सबका फायदा हो सके। एवरीबॉडी, चलो टेक्स्ट बुक आपका सुब्रमण्यम होनी चाहिए। अच्छा सिलेबस देखो, हमेशा जो बच्चे जुड़े हुए ये हमारे पास सिलेबस है हाइड्रोलॉजी का। जितना भी पानी जमीन में आया, चाहे रेन से, चाहे ड्रिजल से, चाहे स्नो से, चाहे आइस से, वो सारा पानी आपके पास प्रेसिपिटेशन हुआ, जितना भी पानी अर्थ पर आया।
प्रिसिपिटेशन हुआ, उसमें कुछ पानी इवेपोरेट होगा, जमीन से ऊपर जाएगा, कुछ पानी जमीन से नीचे आएगा, इन्फिल्ट्रेट होगा, कुछ पानी जमीन के ऊपर ही बहेगा, रन ऑफ होगा। इन्फिल्ट्रेशन और परकोलेशन में डिफरेंस क्या होता है वो भी आज बता दूंगा। तो जितना भी पानी, जितना भी पानी टपका, जितना भी पानी टपका हमारे पास अर्थ पर, जितना वो या तो इवेपोरेट होगा या इन्फिल्ट्रेट होगा या जमीन के ऊपर बहेगा। अच्छा, ये हमारा सिलेबस है। इसमें से अगर मैं बात करूं गेट और ईएससी दोनों की ही, तो आई और आर में से 90% सिलेबस आता है, बाकी पी और ई में से 10% आता है। पी में क्या पढ़ते हैं हम? टाइप्स ऑफ प्रेसिपिटेशन सब पढ़ेंगे आज, सब पढ़ेंगे एकदम, एक बहुत छोटा सा सिलेबस है। Types of precipitation, drizzle, snow, hail, sleet, ये सब। इसके बाद measurement of precipitation, rain gauge से कैसे नापते हैं मेजरमेंट। इसके बाद नंबर ऑफ रेन गेजेस कितने होने चाहिए, ओके, ये सब पढ़ेंगे। इसके बाद हमारे, हम प्रेसिपिटेशन में पढ़ते हैं कि एवरेज प्रेसिपिटेशन कितनी होनी चाहिए। भाई मध्य प्रदेश में इंदौर में अलग हो रही है, भोपाल में अलग हो रही है, तो एवरेज प्रेसिपिटेशन कितनी होनी चाहिए। दूसरा, अगर तो मेरे पास पांच जगह से मैं डाटा ले रहा था, किसी जगह से डाटा लेना भूल गया, तो उस मिसिंग डाटा को कैसे निकालेंगे, और डबल मास्कर, ये सारा हम पढ़ते हैं प्रेसिपिटेशन में। इवेपोरेशन सबसे छोटा टॉपिक है। इवेपोरेशन में, इवेपोरेशन में हम क्या पढ़ते हैं आपके पास मेनली फैक्टर्स अफेक्टिंग इवेपोरेशन, क्यों, जैसे एटमॉस्फेरिक प्रेशर, सॉल्युबल सॉल्ट्स, और मेजरमेंट ऑफ इवेपोरेशन कैसे नापते हैं। इनफिल्ट्रेट, इनफिल्ट्रेशन में क्या पढ़ते हैं दोस्तों, हॉटन्स कर्व, हॉटन्स भाई साहब को फाई इंडेक्स और डब्ल्यू इंडेक्स। और रन ऑफ में हम क्या पढ़ते हैं दोस्तों, हाइड्रोग्राफ। रन ऑफ में क्या पढ़ते हैं, हाइड्रोग्राफ। ये सारी चीजें होने वाली है। आई और आर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ गए सिलेबस। जितना भी पानी प्रेसिपिटेट हुआ या तो वो इवेपोरेट होगा या जमीन के नीचे जाएगा या जमीन के ऊपर बहेगा। पी में क्या पढ़ना है, टुई, ई में क्या पढ़ना है, टुई, आई में क्या पढ़ना है, टुई, आर में क्या पढ़ना है, टुई। धीरे धीरे करके पढ़ते रहेंगे। और क्योंकि हाइड्रोलॉजी का सिलेबस छोटा है तो हम उस पढ़ने के साथ साथ आपके पास हम तो एक आध क्वेश्चन दिखा दूंगा या बता दूंगा कि इस तरीके के क्वेश्चन यहां पर आते हैं। लेकिन आप सबसे सिर्फ एक अनुरोध मैं कर रहा हूं, इसके बाद हम डायरेक्ट आ जाते हैं काम की बात पर, कि जल्दी से अपने सारे दोस्तों को आप ये कर देना शेयर, ताकि एक कारवां बना के आगे चल सके हम। ठीक है, फटाफट से शेयर कर दो, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, मजा आएगा। और ये एक और देखो, शेयर के तो चलो आपने करना होगा तो कर देंगे, नहीं करना होगा तब भी मैं कुछ नहीं कर सकता हूं। लेकिन एक तो आप मेरी बात प्लीज मान लेना, चाहे आप शेयर मत करो, चाहे आप लाइक मत करो, कि प्लीज अगर वाकई में फायदा उठाना है सेशन का, सिर्फ ऐसा नहीं कि मैं चिल्ला रहा हूं आप पढ़ रहे हैं, अगर वाकई में ही सेशन का फायदा उठाना है तो प्लीज दरवाजा वरवाजा बंद कर कर अगर पॉसिबल है तो, और सीधे चेयर पर बैठकर कॉपी पेन निकाल लीजिएगा, वही चीज लिखिएगा जो मैं यहां पे नहीं लिखी है, क्योंकि जो भी यहां पर लिखी होगी, ये चाहे डॉट लिखा है, वो आपको एज इट इज पीडीएफ में मिल जाएगा टेलीग्राम पर, सिविल बाय अभिनव सर पर। तो प्लीज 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 वही चीज आप लिखिएगा जो चीज, जो चीज आपने, मैंने यहां पे नहीं लिखी है, ठीक है। ईमानदारी से बता रहा हूं, एक सवा घंटा मेरे साथ आप रुक गए ना, बहुत ज्यादा फायदा होगा हाइड्रोलॉजी में, बहुत ज्यादा फायदा होगा, है ना। और एक काम, एक काम कर सकते हो आप, पंद्रह बीस मिनट रुको, पंद्रह बीस मिनट रुको, अगर मजा नहीं आया तो अनसब्सक्राइब करके जाना और डिसलाइक करके जाना और काला दिल बना देना कमेंट बॉक्स पर। अनसब्सक्राइब डिसलाइक करके जाना, पंद्रह बीस मिनट खुद ही देख लो कि कैसा चल रहा है मामला, ठीक है। एवरीबॉडी रेडी? सबके सब रेडी हैं? जल्दी से बता दो, रेडी? ठीक है। लाइक चाहे मत करो, शेयर मत करो, पर बीस मिनट सुनो क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है। और इन्फिल्ट्रेशन रन ऑफ में तो मजा ही आ जाएगा यार। और क्योंकि आज हमारे पास थोड़ा सा समय कम है सिलेबस छोटे होने के कारण, तो हम कुछ क्वेश्चंस भी देख सकते हैं। फटाफट से डाउट लिखते जाना, डाउट जिसको भी डाउट आए बोलते जाना कमेंट बॉक्स पर। और एक काम करते हैं ताकि मैं जल्दी से आपका डाउट झट से पकड़ लूं, डाउट के साथ आप दिल विल या कुछ भी स्माइली या मुंडी या थम्स अप कुछ भी बना लेना, ठीक है। जय हिंद पीयूष, कुछ भी <clears throat> कर देना, ठीक है। मुंडी या दिल बना लेना ताकि मैं झट से पकड़ सकूं कि कहां पे आपका डाउट है, ठीक है। चलो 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 एवरीबॉडी सेशन स्टार्ट करते हैं, आ जाओ। हाइड्रो, पहला टर्म है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल क्या होता है? Movement of water from one phase to another, movement of water, movement of water from one phase to another, movement of water from one phase to another. ये भी लिख रहा हूं ताकि पीडीएफ में आपको मिलता रहे। From one phase to another. देखो देखो क्या हुआ कि आपके पास कहीं पे आपके पास था नदी वदी वदी, वहां से पानी गया गैसियस फॉर्म में, गैसियस फॉर्म में आया, उसके पास वो एयर आपके पास गैसियस स्टेट में था, बादल बना, बादल से फिर कंडेंस होकर लिक्विड आ गया, ठीक है। यहां पर लिक्विड आ रहा है, आ, हो सकता है एंटार्क्टिका में वो स्नो के फॉर्म में आए, गैसियस फॉर्म में आए, ठीक है। तो may be liquid form, may be gaseous form. तो ये पूरे साइकिल को एक वही मॉलिक्यूल कभी लिक्विड फॉर्म में था, कभी गैसियस फॉर्म में आया और फिर वापस से लिक्विड फॉर्म में आ गया। इस पूरे को हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कहते हैं, ठीक है। जमीन के ऊपर पानी को क्या कहते हैं? रन ऑफ। जमीन के ऊपर पानी को क्या कहते हैं? रन ऑफ, ठीक है। बाद पर, जो अर्थ पे पानी आता है दैट इज प्रेसिपिटेशन। अच्छा, इन्फिल्ट्रेशन जो पानी नीचे चला गया। अच्छा, इन्फिल्ट्रेशन और परकोलेशन में क्या डिफरेंस है? बहुत जगह आप सब सुनते हैं परकोलेशन, बहुत जगह आप सब सुनते हैं परकोलेशन, ढंग से आज तक आपको कभी इसका मतलब पता नहीं चला है। परकोलेशन क्या है? Deep movement of water, deep movement of water मतलब ऐसा पानी जो बहुत नीचे चला गया ग्राउंड से। देखो यहीं तक पानी पहुंचा तो इन्फिल्ट्रेशन है, पर ऐसा पानी जो यहां पहुंच गया एकदम मेरे पैरों पे बहुत नीचे पहुंच गया, That is called percolation. तो deep movement of water is percolation. Precipitation हुआ जमीन के ऊपर, सरफेस रन ऑफ था, ठीक है, सरफेस रन ऑफ था, उसके बाद आपके पास, अ, यहाँ से ऊपर गया, जो पानी नदी से ऊपर गया दैट इज इवेपोरेशन, जो पानी नदी से ऊपर गया दैट इज इवेपोरेशन। अच्छा, जो पानी पेड़ पौधों से, अ, जो फोटोसिंथेसिस के लिए लीव्स के प्लांट में पानी था वहाँ से ऊपर गया दैट इज ट्रांसपिरेशन। और इन दोनों को मिला के इवेपोरेशन कौन सा पानी है जो बचपन से आप समझ रहे हैं, बचपन से समझ रहे हैं, नदी नालों से जो पानी जा रहा है। ट्रांसपिरेशन मतलब प्लांट से इवेपोरेट होके गया, और इवेपोरेशन प्लस ट्रांसपिरेशन को हम इवेपो ट्रांसपिरेशन कह देते हैं, ठीक है। तो नदी से जब पानी जा रहा है इवेपोरेशन, यहाँ से जा रहा है ट्रांसपोर्टेशन, दोनों को मिला के इवेपो ट्रांसपिरेशन कह देते हैं। तो लिक्विड वाला चीज गैसेस में गया, वापस लिक्विड में आ गया, अंटार्कटिका में हो सकता है गैसेस फॉर्म में भी आ जाए। Okay okay okay, hydrological cycle समझ गए, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल समझ गए। सर रेजिडेंस टाइम क्या होता है? रेजिस्टेंस टाइम क्या होता है कि वही पानी कभी गैसियस फॉर्म में था, वही पानी कभी लिक्विड फॉर्म में था, वही पानी हो सकता है अंटार्कटिका में सॉलिड फॉर्म में भी आ जाए आइस में। तो किसी एक फेज तक, किसी एक फेज तक वो कितनी देर तक रहा, किसी एक फेज में वो कितनी देर तक रहा, दैट इज कॉल्ड रेजिस्टेंस टाइम। कि रेजिस्टेंस टाइम इन लिक्विड था 20 मिनट, या रेजिस्टेंस टाइम इन सॉलिड अंटार्कटिका में पिघल ही नहीं रहा, इतनी ठंड है, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस टाइम इज 365 डेज इन पे, और किसी स्टेट में जा ही नहीं रहा है, ठीक है। ओके, कैचमेंट एरिया क्या कहते हैं? कैचमेंट एरिया को और क्या पर्यायवाची है? वाटरशेड या बेसिन भी बोलते हैं। कैचमेंट एरिया को वाटरशेड या बेसिन भी बोलते हैं। अब सुनो, बहुत आसान है, मेरे पास मैं बनाता हूँ आपके पास शिमला, शिमला बनाया, ये है शिमला, यही मेरा जन्म स्थल भी है, हूँ मैं उत्तराखंड का, लेकिन पैदा हिमाचल में शिमला में हुआ था। तो ये आपके पास शिमला है, ये मेरे पास शिमला है। तो देखो इन दोनों लाइंस के, इन ऑरेंज लाइन के बीच में, इन ऑरेंज लाइन के बीच में जितना भी पानी आ रहा है, बेटा सुन लेना, एक घंटे सुन लिया ना तुमने हाइड्रोलॉजी में जो बता रहा हूँ, तो इतना आपको चार्ज अप करेगा और इतना आपके पास फायदा देगा ना एग्जाम में, जो कि बहुत बहुत बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। अच्छा, इन दोनों लाइंस के बीच में जितना भी बारिश, बारिश हुई, बारिश हुई, इंद्र भगवान ने बरसात हुई, इंद्र भगवान ने पानी बरसाया, तो यहाँ पे गिरने वाला सारा पानी एक यहाँ पे कोई नदी होगी वहाँ पे जा रहा होगा। तो this is called catchment area. ये मोहम्मद कैफ की तरह पानी कैच कर रहा है। कैच किस स्ट्रीम के लिए कर रहा है? यहाँ पे सारे जाने वाला पानी यहाँ जा रहा है, यहाँ इस स्ट्रीम के लिए। तो इस स्ट्रीम के लिए कैचमेंट एरिया है। भाई ये भी कैचमेंट एरिया है, भाई ये भी कैचमेंट एरिया है, यहाँ भी पानी टपक रहा है, यहाँ भी पानी टपक रहा है, लेकिन ये कैचमेंट एरिया किसी और स्ट्रीम के लिए होगा और यहाँ पे पानी गिरने वाला कहीं और स्ट्रीम में जा रहा होगा। ये जो कैचमेंट एरिया ये इस स्ट्रीम के लिए, और दो कैचमेंट एरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को रिज लाइन बोलते हैं। दो कैचमेंट एरिया को डिवाइड करने वाले को रिज लाइन बोलते हैं। विप्लव मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अच्छा, उसके बाद आगे चलूं मैं तो ये ऐसा था, ये ऐसा था, ये ऐसा था, ये ऐसा था। ओके, यहाँ पर गिरने वाला पानी, ध्यान देना बच्चों, यहाँ पर गिरने वाला सारा पानी, यहाँ पर गिरने वाला सारा पानी यहाँ जा रहा है कि नहीं, तो ये इसके लिए कैचमेंट एरिया है, ये इसके लिए कैचमेंट एरिया है। ओके, और इस पहाड़ से उधर भी गिर रहा है, इस पहाड़ से उधर भी पानी गिर रहा है, इस पहाड़ से पीछे भी पानी गिर रहा है, पर वो कैचमेंट एरिया किसी और के लिए होगा, वो कैचमेंट एरिया वो किसी और के लिए होगा। समझ रहे हैं कि नहीं? जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में, अभी तक कोई दिक्कत? अभी कौन, कोई दिक्कत? जल्दी से बोल दो कमेंट बॉक्स पर, जल्दी से बोल दो कमेंट बॉक्स पर। मजा आ रहा है? ऐसे ही एक घंटे तक चलना है दोस्तों। अच्छा, क्या क्वेश्चन भी आएंगे। रिज लाइन क्या हो गया? दो कैचमेंट एरिया को डिवाइड करने में लाइन। वाटर बजट इक्वेशन क्या है? बहुत आसान। वाटर बजट इक्वेशन क्या है कि जितना भी मास इनफ्लो हुआ, कोई मेरे पास नदी थी, जितना भी मास इनफ्लो हुआ उस पर जितना भी पानी आया, चाहे वो बरसात से आया, चाहे ओले से आया, चाहे ड्रिजल से आया, और जितना भी पानी गया, मास आउटफ्लो, जितना भी पानी गया, that is called delta storage. को ये ठीक है। अब ये तो आएगा, लेकिन ईएस में और गेट में क्या एक और क्वेश्चन आ सकता है कि ये किस चीज पे डिपेंड करती है? तो ये डिपेंड करती है आपके पास कंजर्वेशन ऑफ मास पर। ये डिपेंड करता है आपके पास कंजर्वेशन ऑफ मास पर कि जितना पानी आए जितना पानी गया, that is delta storage. Okay दोस्तों, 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 इस बोतल, ये बोतल खाली थी, ये बोतल खाली थी, इस बोतल पे मैंने तीन लीटर पानी डाला, ये बोतल खाली थी, इस बोतल पर, ये बायजूस की बोतल खाली थी, इस बोतल पे मैंने तीन लीटर पानी डाला, खाली, एकदम खाली थी पहले, फिर मैंने कितना डाला? तीन लीटर। कितना डाला? तीन लीटर। तो तीन लीटर पानी डाला और इनफ्लो हुआ थ्री, इनफ्लो हुआ थ्री, और फिर मैंने एक लीटर पी लिया, फिर मैंने एक लीटर पी लिया, इनफ्लो तीन लीटर डाला नलके से, और फिर मैंने आउटफ्लो एक लीटर कर दिया, तो कितना स्टोरेज आया होगा? दो लीटर का। ठीक है, सिंपल कंजर्वेशन ऑफ मास पे डिपेंड करता है। अब प्रेसिपिटेशन बहुत तरीके की होती है, जैसे रेन होता है, ओके, <coughs> तो <coughs> रेन आपके पास अगर जीरो टू टू पॉइंट फाइव की हो तो लाइट रेन, टू पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव मिलीमीटर पर आवर की हो तो मॉडरेट, ग्रेटर देन सेवन पॉइंट फाइव हो तो आपके पास ये हो जाएगा, अ, हैवी रेन। अच्छा, ड्रिजल क्या होता है? जिसकी इंटेंसिटी वन एम एम या पॉइंट फाइव एम एम पर आवर से भी छोटी है, वन एम एम या पॉइंट फाइव एम एम आवर से भी छोटी है, बहुत छोटी इंटेंसिटी पॉइंट टू एम एम पर आवर की। और यहां पे जो साइज होगा, साइज ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स होगा लेस देन पॉइंट फाइव एम एम होगा। तो बहुत छोटे साइज का और बहुत कम इंटेंसिटी की बारिश को हम ड्रिजल कहते हैं। ओके, स्नो आपको पता ही है, स्नो के इसलिए अभी छोड़ दो, आपके मतलब का नहीं है ये चीज। अभी स्नो पे आ जाओ। स्नो क्या है दोस्तों? बारिश तेज गिरती है, स्नो धीरे गिरती है, पता है क्यों? स्नो बारिश तेज तक गिरती है, झ, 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 बारिश धीरे धीरे गिरती है, क्यों? क्योंकि इसकी डेंसिटी होती है पॉइंट वन ग्राम पर सीसी, जो कि कई एग्जाम में क्वेश्चन आ भी चुका है। भाई पानी वन ग्राम पर सीसी है, इसलिए पानी धीरे जल्दी गिरता है, लेकिन ये आपके पास पॉइंट वन ग्राम पर सीसी है, इसलिए धीरे धीरे पानी गिरता है। यहां पर हेल मतलब ओले, नौ एम एम दस एम एम के पास हेल मतलब ओले, और ग्लेज मतलब आपके पास जो, अ, ऐसे कोई प्ले, अ, लीव है ना, और लीव के चारों तरफ आपके फ्रोजन, अ, पानी जम गया, दैट इज कॉल्ड ग्लेज। अच्छा, इंडेक्स ऑफ वेटनेस क्या होता है? ध्यान से देखना सब, ध्यान से देखना सबके सब दोस्तों एकदम, और कोई भी डाउट है तो पूछते रहना भाई। पहली बात तो इंडेक्स ऑफ वेटनेस में तो बाद में आता हूं। एनुअल रेनफॉल क्या होता है? एनुअल रेनफॉल, क्या राइटिंग है, एनुअल रेनफॉल क्या होता है? एनुअल रेनफॉल क्या होता है? Rainfall in a year, rainfall in a year. अच्छा, इसके बाद एवरेज एनुअल रेनफॉल कितना होता है? रेनफॉल इन 35 इयर्स का एवरेज, रेनफॉल इन 35 इयर्स का एवरेज। अब इंडेक्स ऑफ वेटनेस क्या हुआ? Suppose rainfall in a year, rainfall in a year suppose हुई 70 और पिछले 100 सालों का एवरेज था 100, किसी साल हुई 70, किसी साल हुई 70 और पिछले 100 सालों, पिछले 35 साल का एवरेज था, अ, 100, तो इंडेक्स ऑफ वेटनेस कितना हो गया? 70%। इंडेक्स ऑफ वेटनेस कितना हो गया? 70%। और इंडेक्स ऑफ वेटनेस 70% है ना, तो डेफिशिएंसी आपके पास हो जाएगी उस साल कितनी बारिश, बारिश कम हुई 30%। अब कोई बच्चा पूछ सकता है समझ आ गया सर उस साल कितनी बारिश हुई और 35 साल का एवरेज, उस साल कितनी बारिश हुई और 35 साल का एवरेज समझ आ गया, पर कर रही क्यों बनाया है ये? ऐसे तो सर मैं भी फॉर्मूला बना दूं एक कि इंडेक्स ऑफ, uh, हितेश, क्या नाम है, हितेश परमार, कि हितेश परमार भाई अपना फॉर्मूला बना दे कि इंडेक्स ऑफ फलाना, index of Parmar is equal to rainfall in a year upon average rainfall whole square into 100। Hitesh भी बना देगा एक फॉर्मूला, उसमें क्या दिक्कत है? तो भाई सुनो, ये इसलिए बनाया गया कि यदि विराट कोहली, अनुष्का जी के हस्बैंड, अगर विराट कोहली एक मैच में 190 रन बनाते हैं 190 बॉल्स पे ओडीआई में फर्स्ट इनिंग खेलते हुए, और अगले मैच में वापस चेज वेज नहीं है, वापस में फर्स्ट इनिंग में खेलते ही वो 188 रन बनाते हैं 188 बॉलों में, तो तुम क्या कहोगे कि ये खराब परफॉर्मेंस है, ये कहोगे? क्योंकि पिछले मैच में तो उसने 190 रन बनाए थे, तो ये खराब परफॉर्मेंस है, ये कहोगे? नहीं। उसी तरीके से अगर मान लो हमारे श्री रविंद्र जडेजा, सर रविंद्र जडेजा पहले मैच में एक रन बनाते हैं, एक रन बनाते हैं एक बॉल पे, और अगले मैच में बनाते हैं 2 रन 2 बॉलों पे, और लास्ट ओवर में नहीं आए थे, वो बहुत पहले आ गए थे 10वें ओवर पे ही, तो क्या कहोगे अच्छी परफॉर्मेंस है ये कहोगे? क्योंकि पिछले मैच में तो एक ही रन बनाए थे। नहीं, तो हम कभी भी परफॉर्मेंस पिछले मैच के हिसाब से नहीं, उसके एवरेज के हिसाब से देखेंगे कि एवरेज विराट कोहली का 58-60 के आसपास है, उसके हिसाब से हम कह देखेंगे कि कितने रन बनाए उसने। उसी तरीके से किसी साल में तुम बारिश ज्यादा या कम को, कि ज्यादा हुई या कम हुई, तो पिछले साल के मुताबिक ना हो, नहीं कहोगे, तुम लास्ट 35 इयर्स के मुकाबले उसको कहोगे। ये उसका अभिप्राय है, समझे कि नहीं? अच्छा, मेट्रोलॉजिकल तीन तरीके के ड्रॉट होते हैं। मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट आपके पास क्या हो गया कि आपके पास प्रिसिपिटेशन कम हुई है, बारिश हुई है कम उस साल। हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट का मतलब क्या हो गया कि जो नदी थी ना, गंगा नदी, प्रयागराज इलाहाबाद में, वो गंगा नदी का जो फ्लो था उससे कम बह रहा है, मतलब स्टेज, स्टेज मतलब डेप्थ ऑफ वाटर वो कम है। और एग्रीकल्चरल ड्रॉट मतलब आपके पास प्लांट के लिए पानी कम है, प्लांट के लिए पानी कम है, जिसको एडीटी इंडेक्स इरिगेशन में जो होता है PET minus AT upon PET into hundred, उससे नाप सकते हैं ये वाली चीज। अच्छा, अब एडीटी इंडेक्स अगर कम है तो वो कम दिक्कत है वहां पे, एडीटी ज्यादा है तो मतलब ज्यादा दिक्कत है वहां पर, ज्यादा पानी की कमी है। अच्छा, डबल मास कर्व, इसकी खासियत सुनो, किस किसने में से डबल मास कर्व पढ़ा है एक बार कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि जिसने नहीं पढ़ा उसको आज सारी चीज नहीं पता चलेगी। डबल मास कर्व देखते ही बताओ तुम सब क्या करते हो, मैं बताऊं, तुम ऑप्शन टिक करते हो check the consistency of record, ईमानदारी से बताओ हाँ या ना। डबल मास कर्व देखते ही, डबल मास कर्व देखते ही तुम जल्दी से करते हो कि नहीं check the consistency of record. किस किसने मेरे से डबल मास कर्व पढ़ा है एक बार कमेंट बॉक्स में बताना, किस किस ने मेरे से डबल मास कर्व पढ़ा है एक बार कमेंट सेक्शन में बता देना भाई, सब के सब, everybody, everybody just let me know, किस किस ने डबल मास नहीं पढ़ा। ऑप्शन टिक करता हूं गुप्ता का, और इस शाबाश ऑप्शन टिक करते हैं गुप्ता के। Okay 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 okay, किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ठीक है, नहीं पढ़ा। अब सुनो, सब लोग ऑप्शन टिक करते हैं to check the consistency of record, सब लोग ऑप्शन चेक करते हैं, टिक करते हैं to check the consistency of record. आज ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा ना, ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिंदगी भर नहीं भूलोगे। ये है ये एक्स एक्सिस वाला मीन ऑफ एक्यूमुलेटेड, ये वाला, और ये है एक्यूमुलेटेड एट स्टेशन एक्स। इस एक्स को थोड़ा लाल रंग से कर देते हैं, लाल रंग की ओर डेंजर। अब सुनो, ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे, ठीक है, मजा आ जाएगा। क्योंकि जितना, और तुम्हें इस बात से यह भी फील होगा कि जब भी मैं किसी चीज को बहुत कॉन्सेप्ट से पढ़ता हूं या पढ़ती हूं तो उसमें मेरे को बहुत ज्यादा समय तक वो याद रहेगा, जिंदगी भर तक याद रहेगा। अब सुनो, ये था हमारे पास कैचमेंट एरिया कोई, इसमें एक था ये स्टेशन, एक था ये स्टेशन, एक था ये स्टेशन, एक था ये स्टेशन, एक था ये स्टेशन और एक था ये लाल वाला। अब मेरे को ना लाल का चेक करना है कि कुछ गड़बड़ है, दया कुछ तो गड़बड़ है, सुनते जाना मजा आएगा। लाल में चेक करना है कुछ गड़बड़ है, यहां से जो बारिश आ रही है ना रेन गेज से, कुछ गड़बड़ है, मामला कुछ तो गड़बड़ है। तो मैं क्या करता हूं, लाल वाले को लगाता हूं वाई एक्सिस पर और ब्लू वाले को लगाता हूं मैं एक्स एक्सिस पर। ब्लू, सारे ब्लू का एवरेज एक्स एक्सिस पर, सारे ब्लू का एवरेज एक्स एक्सिस पर, सारे ब्लू का एवरेज एक्स एक्सिस पर, ठीक है। और इनको लगाता हूं मैं एक्यूमुलेटेड। एक्यूमुलेटेड मतलब बढ़ना, बढ़ना, हर साल बढ़ना। यहां पे लिखूंगा मैं 2020 का, फिर 2019 का, 2018 का, 17 का, 16 का, ऐसे बढ़ते जाएगा वैल्यू। बढ़ेगा क्यों? क्योंकि रेनफॉल, बारिश नेगेटिव में तो होती नहीं है, रेनफॉल नेगेटिव में तो होती नहीं है, तो रेनफॉल तो आपके पास वैल्यू पॉजिटिव में बढ़ती ही बढ़ती बढ़ती ही जाएगी, ठीक है, ठीक है, रेनफॉल बढ़ती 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 ही जाएगी। अच्छा, और सबसे पहले हम लिखेंगे 2020 का, फिर 19 का, फिर 18 का, 17 का, 16 का, इस तरीके से। अच्छा, यहां पे लिखूंगा रेड वाले का एक्यूमुलेटेड वैल्यू और एक्स एक्सिस में लिखूंगा इसका। अगर ये डाटा, ध्यान सुनना, ऐसा आ गया स्ट्रेट लाइन, तो ये डाटा फिर मेरे पास कंसिस्टेंट है, तब मैं कहूंगा कि ये डाटा कंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट है मतलब यहां कोई घपला नहीं हुआ है। किस तरीके का घपला बताऊंगा, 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 किस तरीके का घपला बताऊंगा। अगर ये डाटा स्ट्रेट लाइन आया, रेड का ग्राफ और ब्लू का ग्राफ, ब्लू मतलब सबका एवरेज। अच्छा, अगर ये डाटा मेरे पास, कौन सा रंग लूं, अगर ये डाटा मेरे पास ऐसा आया, अगर ये डाटा मेरे पास, ध्यान से समझना, ऐसा आया और कहीं से स्लोप चेंज हुआ, ये 2021 का था, फिर 2020 का था, फिर 2019 का था, 2000 सपोज ऐसे करते करते ये 18 का था, ये 17 का था, 16, इसका मतलब ये वाला ईयर कुछ प्रॉब्लमेटिक ईयर था, कुछ प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लमेटिक ईयर। सर आप कह रहे हो यहां पर प्रॉब्लम नहीं है, यहां पर आप कह रहे हो प्रॉब्लम नहीं है, यहां पर जब डाटा ऐसा आया और यहां पर आप कह रहे हो प्रॉब्लम है, समझ नहीं आ रहा है कैसी प्रॉब्लम है वो, कैसी, अभी समझाऊंगा, अभी समझाऊंगा, मजा आ जाएगा। अच्छा, इसको अगर मेरे पास डाटा अलग अलग स्लोप का आया, अगर ऐसा आया तो मैं कहूंगा ये नॉट कंसिस्टेंट है, नॉट कंसिस्टेंट। अच्छा अब सुनो दोस्तों, शैलेंद्र नेगी, बिल्कुल दोस्तों सुनो, अगर तुम तो हमेशा ये डबल मास्क कब देखा, कंसिस्टेंसी रिकॉर्ड पे चेक किया, आगे निकल गए। अब सुनो मेरे भाई, अगर लाल स्टेशन में कोई चेंजेस नहीं हो रहे होते हैं तो बाकी के मुकाबले वो कांस्टेंट रेट से बढ़ता है। जैसे कि विराट कोहली की परफॉर्मेंस में अदर देन, मतलब विराट कोहली की परफॉर्मेंस लिखोगे यहां पर सारे क्रिकेटर्स का एवरेज लिखोगे तो लगभग एक कांस्टेंट रेट से सबका बढ़ रहा है, इनका भी और इसका भी। विराट कोहली ने कभी बहुत मतलब ऐसा कुछ अचानक से गड़बड़ नहीं की है। लेकिन दोस्तों यदि आप रोहित शर्मा का लिखोगे तो रोहित शर्मा का 2013 से पहले पुअरेस्ट परफॉर्मेंस था और भारतीय क्रिकेट के इतिहास में रोहित शर्मा को इनिशियली जितने मौके दिए गए, मेरे को नहीं लगता कि पूरे विश्व के हर क्रिकेट क्लब के इतिहास में किसी को इतने मौके दिए गए हों। ऑल्दो वो टैलेंटेड था, नो पॉइंट्स, मैं खुद बहुत अच्छा मानता हूं उसको।
तो आपको ना अगर रोहित शर्मा ग्राफ देखोगे तो ऐसा चेंज करेगा 2013 से, क्योंकि 2013 में चैंपियंस लीग में जहीर खान ने एमएसडी को बोला धोनी को कि इसको ओपनिंग ट्राई करो, उसके बाद उसने एकदम मचा दिया पूरा। उसी तरीके से यदि किसी लाल स्टेशन में यहां पर इकोसिस्टम चेंज हुआ है, फॉरेस्ट फायर हुआ है, लैंडस्लाइड हुई है, अगर यहां पर आपके पास इकोसिस्टम चेंज हुआ है, इकोसिस्टम चेंज हुआ है, फॉरेस्ट फायर हुई है, या आपके पास लैंडस्लाइड हुई है और इन बाकी स्टेशन में ऐसा कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ था, तो लाल एकदम से अब्रप्ट बिहेव करने लगेगा और स्लोप चेंज हो जाएगा। और यदि स्लोप कांस्टेंट आया तो मैं कहूंगा कंसिस्टेंट है, मतलब लाल में कुछ भी चेंजेस नहीं हुए, लाल वैसा ही बिहेव कर रहा है जैसे बाकी लोग बिहेव कर रहे हैं। और अगर स्लोप चेंज हुआ तो ऐसा होगा, इसलिए मैं इसे नॉट कंसिस्टेंट कहता हूं। अच्छा सर, सर फिर से करेंगे क्या बेटा? इससे ये करेंगे ना कि 2017 की, ध्यान सुनना, 2017 की वैल्यूज को मैं स्ट्रेट, इस वाली स्ट्रेट लाइन पे लाऊंगा, इस वाली स्ट्रेट लाइन, इसको यहां कन्वर्ट करूंगा, यहां लाऊंगा स्ट्रेट लाइन पर, यहां लाऊंगा। अब मैं जब बच, बचपन में नहीं, मैं जब कॉलेज में था 2009 में, 2010 में, तो सोचता था ये यहां पे क्यों ला रहे हैं वैल्यू को, टेढ़ी आने दो, हमको तो सही वैल्यू लिखनी है, वो टेढ़ी आई सीधी आई, हमको थोड़ी सी सीधी लाइन बनानी है, हमको तो we don't have to make the straight line, we have to make the real thing, and real thing is if different slope let it be. Why I am converting this in straight line? Because if someone ask you कि 2023 में कितनी बारिश होगी, तो अब वहां पे फॉरेस्ट फायर हो चुका है, अब वहां पे लैंडस्लाइड हो चुकी है, अब वहां पे इकोसिस्टम चेंज हो चुका है, मान लो पेड़ कट चुके हैं, तो अब तुम ये वाला बड़ा वाला एवरेज क्यों ले रहे हो? तो तुमको इन डाटा को कन्वर्ट करो यहां पर, तब इन सब का एवरेज लो, तब यहां के डाटा प्रेडिक्ट करो। अगर 2013 के बाद रोहित शर्मा एक कंप्लीट न्यू बैट्समैन बन चुका है, तो 2023 में भी रोहित शर्मा का कैसा परफॉर्मेंस रहेगा? तुम 2012, 11, 10 वाले को एवरेज मत लो, उनको डाटा को कन्वर्ट करो, क्योंकि अब वो एक नया प्लेयर बन चुका है। सारे के सारे कमेंट बॉक्स पर सिर्फ दो दिल बनाना जिसको समझ आ गया है, सिर्फ दो दिल, और जिसको समझ नहीं आया है वो एक ही दिल बनाना। Everybody on the comment box, लेकिन दिल बनाना जरूरी है, दिल बनाना जरूरी है। एवरीबॉडी जल्दी से कमेंट बॉक्स में बोलो, मजा आ रहा है कि नहीं, मजा आ रहा है कि नहीं, मजा आ रहा है कि नहीं, फीलिंग आई कि नहीं, फीलिंग आई कि नहीं, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो।
ओके ओके, किसी को डाउट नहीं। अच्छा, ऐसे ही मजा आता रहेगा, पूरा हाइड्रोलॉजी निकलेगा अभी ऐसी। अच्छा, अब एक सवाल पूछता है गेट में, गेट में एक सवाल पूछता है कि आपके पास हम कितने रेन गेज रखें। भाई हमारे पास ये एरिया है, हम यहाँ पे एक ही रेन गेज रखें, हम दो रखें, हम तीन रखें, हम चार रखें, हम पांच रखें, छह रखें। ये डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ तीन चीजों पर। ये डिपेंड करता नहीं, हाँ बहुत दिनों बाद आ जाएंगे। ये डिपेंड करता है सिर्फ तीन चीजों पर। पहला, कितनी एक्यूरेसी चाहिए। ज्यादा एक्यूरेसी चाहिए तो ज्यादा रखो, ज्यादा एक्यूरेसी चाहिए तो ज्यादा रेन गेज रखो, ज्यादा एक्यूरेसी चाहिए तो ज्यादा रेन गेज रखो, ऑब्वियसली बात है। मैग्नीट्यूड ऑफ रेनफॉल पर, ज्यादा बारिश है तो ज्यादा। अरे यार राजस्थान में या सहारा मरुस्थल में बारिश ही नहीं हो रही है और तुमने रेन गेज रख दिए इतने कि आदमी चल नहीं पा रहा है, उनसे टकरा जा रहा है, क्या फायदा है? आदमी चल नहीं पा रहा है, टकरा जा रहा है उनसे, तो क्या फायदा है? कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है। तो जहां पे कम बारिश हो रही है तो कम ही रेन गेज रखो। अच्छा, टोपोग्राफी पे देखो, देखो टोपोग्राफी में क्या होता है ना, अगर ये मेरे पास मेरे गांव का पहाड़ है उत्तराखंड का, यूके, और यहाँ पे एक बारिश था, तो बादल यहाँ वाली साइड से टकरा गया, तो यहाँ बारिश हो गई मेरे गांव में, यहाँ मेरे गांव में बारिश हो गई। और सपोज आपके पास यहाँ, तो यहाँ पे बहुत कम बारिश हुई, तो बहुत ज्यादा वेरिएशन आएगा कि एक जगह पर पहाड़ के एक तरफ पे बहुत बारिश, पहाड़ के दूसरी तरफ पर बारिश नहीं। तो हमको रेन गेज ज्यादा रखनी चाहिए ताकि मैं यहाँ का डाटा भी ले पाऊं, यहाँ का, क्योंकि यहाँ का और यहाँ का बहुत ज्यादा अंतर है। प्लेन्स में ऑलमोस्ट सेम होता है, तो इसलिए वहां पर आपको ज्यादा रेन गेज रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स पर डिपेंड करता है। ऐसा रहता है रेन गेज सिलेंड्रिकल वेसल, और यहाँ पे बारिश सपोज जीरो था, बारिश आ गई इतनी, तो मैं कहूंगा कि तीन सेंटीमीटर बारिश हो गई या तीन मिलीमीटर बारिश हो गई। अच्छा, अब आपके पास दो तरीके के नॉन रिकॉर्डिंग और रिकॉर्डिंग। नॉन रिकॉर्डिंग जो सिर्फ आपको डेप्थ देंगे कि भाई इतनी बारिश हुई है। रिकॉर्डिंग मतलब जो डेप्थ के साथ साथ आपके पास रेनफॉल इंटेंसिटी भी देंगे कि किस स्पीड से बारिश हुई। ये मतलब ऐसी गाड़ी है जो सिर्फ आपको बताएगी कि आप कितना किलोमीटर चले, सिर्फ किलोमीटर दिखाएगी कि यहां से ऑफिस आपने बारह किलोमीटर चल गए। लेकिन ये ऐसी गाड़ी है जो किलोमीटर के साथ साथ आपके पास स्पीड भी दिखाएगी। ये सिर्फ डेप्थ दिखाएगा, डेप्थ के साथ रेनफॉल इंटेंसिटी भी दिखाएगा। अच्छा, अब आप पे नंबर ऑफ रेन गेज का एक फॉर्मूला होता है, तो फॉर्मूला देखो क्या होता है। फॉर्मूला आपके पास होता है N is equal to C V upon epsilon का होल स्क्वायर। एन मतलब number of rain gauges, epsilon कितना है टेन परसेंट, तो सी वी बाई टेन का होल स्क्वायर, एरर कितना है टेन परसेंट। अच्छा, सीवी क्या होता है, sigma by X bar into hundred. X bar क्या होता है, इनका एवरेज, तो सौ, एक सौ बीस, एक सौ चालीस का इसका एवरेज कितना आ जाएगा, सौ प्लस एक सौ बीस प्लस एक सौ चालीस प्लस अस्सी, इनका एवरेज कितना आ जाएगा एक सौ दस। और सिग्मा क्या आता है आपके पास, एन नीचे डिनोमिनेटर में एन माइनस वन, तो फोर है, फोर माइनस वन थ्री, और सिग्मा कितना होगा एक सौ दस माइनस सौ का होल स्क्वायर, टेन स्क्वायर, एक सौ दस माइनस एक सौ बीस, एक सौ दस माइनस एक सौ चालीस, एक सौ दस माइनस एक सौ चालीस कितना हो गया, तीस, तीस का होल स्क्वायर, और ये भी तीस का होल स्क्वायर, ये सिग्मा हो गया। सिग्मा पता चल गया, एक्स बार पता चल गया, यहाँ सीवी रख लो, यहाँ से एन आ जाएगा कि कितने नंबर ऑफ रेन गेज चाहिए। सबके सब बताना कमेंट बॉक्स में, समझे कि नहीं? कर लोगे क्वेश्चन ऐसा कर लोगे। एप्सिलॉन मतलब होता है एरर, और सीवी कैसे निकालना है, sigma by X bar. X bar क्या है, इन सबको प्लस करो डिवाइड बाय फोर, और सिग्मा का वो फॉर्मूला बच्चे बच्चे को पता है, बच्चे बच्चे को पता है, X I minus X bar whole square by N minus one. Sir नीचे एन भी तो होता है कभी कभी, अब बेटा लेस देन थर्टी के लिए एन माइनस वन होता है। अब तो मुंशी तो हो नहीं कॉमर्स वाले, तो मुंशी तो हो नहीं कॉमर्स वाले, कॉमर्स वाले पंद्रह सौ एंटिटी के साथ बैठते हैं एक प्याली चाय के साथ, पंद्रह सौ एंटिटी का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो वो एन लेते हैं, है ना। तुम तो मुंशी नहीं हो, इतनी सारी कैलकुलेशन करोगे तो तुम एन माइनस वन से ही काम करोगे। Okay, estimation of missing data के दो हैं आपके पास। एक तो है आपके पास पहला केस, दो तरीके हैं कि भाई अगर वहां पे जो नॉर्मल एनुअल प्रिसिपिटेशन है पैंतीस साल का एवरेज, उन मान लो आपके पास ऐसा था और यहां पे एक रेन गेज था, यहां पे एक रेन गेज था, यहां पे रेन गेज था, यहां पे रेन गेज था, यहां पे रेन गेज था। अब इनका सबका एन भी पता है, N one, N two, N three, N मतलब पैंतीस साल का एवरेज। और अगर उनमें दस परसेंट से ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं है आपस में, तो फिर तो जो बारिश होगी वो सबका एवरेज ले लो। अगर तुम यहां पे भूल चुके हो तो सबका एवरेज ले लो, P one plus P two plus P three plus P four, सबका एवरेज। और यदि दस परसेंट से ज्यादा वेरिएशन है तो फिर आपको नॉर्मल रेशियो मेथड लगाना पड़ेगा इस तरीके से। अब सर बता दो इसके अंदर क्या कहानी है, तो बताने से अच्छा मैं क्वेश्चन करा दूंगा, और क्वेश्चन ये सब बाद में करते हैं, पहले वो क्वेश्चन ही कर देते हैं। है क्या? नहीं, वो क्वेश्चन नहीं है। तो इसमें क्या है ना, अगर आपके पास जैसे चार स्टेशन थे ए बी सी डी, और किसी साल दो हज़ार इक्कीस में यहां पे बारिश हुई सौ, यहां पे हुई अस्सी, यहां पे हुई सत्तर, और डी में आप नहीं नापे, आप चले गए थे तिरासी वाली मूवी देखने, तो ये वैल्यू पी है, P one, P two, P three, P four या P A, P B, P C, P D. और अच्छा पैंतीस सालों का एवरेज मैं बात करूं तो यहां पे थी वैल्यू अस्सी, ये थी आपके पास बीस वैल्यू, ये थी आपके पास पंद्रह वैल्यू, और ये थी आपके पास सपोज, ये सपोज थी आपके पास वैल्यू कितनी बोलूं मैं, ये सपोज आपके पास थी एक सौ बीस वैल्यू, पैंतीस साल का average, N, N A, N B, N C, N D. तो एक सौ बीस का दस परसेंट बताना, एक सौ बीस का दस परसेंट ऊपर जाऊं तो एक सौ बत्तीस होता है, एक सौ बीस पे दस परसेंट नीचे जाऊं तो एक सौ आठ होता है। तो अगर सारी की सारी वैल्यू इसके बीच में है तो केस वन, पर यहां तो कोई भी वैल्यू उसके बीच में नहीं है, ये सारी वैल्यूज इसके बीच में नहीं है। अगर सारी वैल्यूज इसके बीच में होती तो केस वन, एक भी वैल्यू बाहर है या तो सारी वैल्यू बाहर है तो केस टू। समझ गए? सबके सब कमेंट बॉक्स में बोलना, सबके सब कमेंट बॉक्स में बोलना, समझे कि नहीं?
समझे कि नहीं एवरीबॉडी? और सेशन को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते चलना, सेशन को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते चलना, सब के सब कमेंट बॉक्स पर बता दो समझे कि नहीं। और आगे मजा आएगा अभी इन्फिल्ट्रेशन और रन ऑफ हाइड्रोग्राफ में तो एकदम ही मजा आने वाला है, इन्फिल्ट्रेशन और रन ऑफ में तो एकदम ही मजा आने वाला है भाई, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत, एनीबॉडी? मैं भी शेयर कर देता हूं सब के सब गेट में। ओके एवरीबॉडी, किसी को भी कोई दिक्कत तो बता दो। एनी प्रॉब्लम, एनीबॉडी, किसी को कोई दिक्कत? मजा आ रहा है, आगे चलें। गेट और ईएसई दोनों के लिए ही फायदा, गेट और ईएसई दोनों के लिए ही यहां पर फायदा है। सब के सब तैयार रहना भाई, सब के सब। चलो, double mask curve technique is adopted to, double mask curve is adopted to आपके पास to check the consistency of record. Okay, इसके बाद यहां पूछा आपके पास कि आपके पास 20 मिनट की मैक्सिमम इंटेंसिटी कितनी है, मैक्सिमम इंटेंसिटी फॉर 20 मिनट्स। यहां पे कमेंट बॉक्स में आंसर बताना यार प्लीज, सबके सब यहां पर कमेंट बॉक्स पर आंसर बताना, कमेंट बॉक्स पर सबके सब maximum intensity for 20 minutes. Twelfth formula कैसे अप्लाई करेंगे सर? ओके शाबाश अविनाश, ऐसे ही लिखो ताकि समझ ही ना आए मेरे को। टूथ क्या होता है भाई? ए ऑप्शन बोल रहे हैं बहुत सारे बच्चे, ए ऑप्शन बोल रहे हैं, ए ए बी ए, मजा नहीं आ रहा, मजा नहीं आ रहा है। दो ही बच्चों ने अभी तक सही जवाब दिया है, दोनों ही गर्ल्स हैं, और लड़कों ने तो अपनी पूरी ऐसी बेइज्जती करा रखी है, मैं क्या बताऊं। दो लड़कियां रितु और नेहा ने सही जवाब दिया है, और अब राजू सिंह ने भी। तो देखो मैक्सिमम 20 ये नहीं है, मैक्सिमम 20 मिनट्स ये नहीं है, मैक्सिमम 20 मिनट्स ये नहीं है, सॉरी मैक्सिमम ये, इससे ज्यादा मैक्सिमम कहीं नहीं आ रहा है। यहाँ भी 20 में मैक्सिमम नहीं आ रहा, यहाँ भी 20 में मैक्सिमम नहीं आ रहा, यहाँ भी 20 में मैक्सिमम नहीं आ रहा, यहाँ भी 20 में मैक्सिमम नहीं आ रहा। मैक्सिमम 20 मिनट्स ये है आपके पास, मैक्सिमम 20 मिनट्स ये वाला है आपके पास। ओके, तो इंटेंसिटी कितनी होती है? Depth upon time, depth upon time. तो 2.2 बारिश आ रही थी 10 मिनट के लिए, 20 से 30 मिनट तक टोटल बारिश इतनी। फिर 1.5 बारिश आ रही थी 10 मिनट के लिए, टोटल बारिश इतनी, तो ये डेप्थ हो गई। 2.2 10 मिनट के लिए, फिर 1.5 10 मिनट के लिए, और टोटल टाइम कितना है 20, टोटल टाइम कितना है 20। यहां से वैल्यू आपके पास 3.7 बाई 2, 1.85 आ रहा होगा, समझे कि नहीं? अच्छा ए प्रीवियस का था, सॉरी सॉरी अमन सॉरी।
समझे कि नहीं? सबके सब समझ गए, समझ गए। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे भाई। हमारे टोटल थे P is equal to E plus I plus R। P हो गया, अब चलते हैं E पर। P हो गया, अब चलते हैं E पर। रेडी हैं सबके सब? ओके। मेरे पास जब भी पानी होता है और कहीं पे सूरज होता है तो वो पानी इवेपोरेट करता है, उसमें से कुछ पानी। क्यों इवेपोरेट करता है? इसका बड़ा सिंपल सा आंसर है कि जब भी मैं किसी जगह पर पानी डालूंगा और सूरज है तो सूरज उसको हीट एनर्जी प्रोवाइड करेगा। कोई भी चीज ज्यादा एनर्जी पे नहीं रहना चाहता है, क्योंकि कम एनर्जी पे चीज सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। कम एनर्जी पर चीज सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। तो जैसे ही इसको पानी मिला और पानी मिलने के बाद, पानी मिलने के बाद उसको एनर्जी मिली, तो एनर्जी से वो उसको वेपर्स बना के ऊपर ले आएगा, क्योंकि एनर्जी मिलते ही ज्यादा अनस्टेबल हो जाता है। अब किस किस पे डिपेंड करता है दोस्तों वो तो ध्यान से देखते रहना। Evaporation is equal to directly proportional to EW minus EA। EW क्या होता है? Saturated vapour pressure. मेरे पास कोई ऐसा कंटेनर है, ध्यान से समझना जिसको असली में पढ़ना है, और ये कंटेनर है और यहां पे थे सूरज चाचू, तो इन सूरज चाचू ने इसको दिया हीट एनर्जी, तो ये पानी बन के वेपर्स बन के ऊपर जाएंगे, तो ऐसे वेपर्स होंगे, ऐसे वेपर्स होंगे, ऐसे वेपर्स होंगे। तो ये वेपर्स इस पे पार्शियल प्रेशर नीचे भी लगा रहे होंगे और सूरज उसको ऊपर बुला रहा है एनर्जी प्रोवाइड करके। सूरज एनर्जी प्रोवाइड करके उसको अनस्टेबल बना रहा है, क्योंकि कोई भी चीज ज्यादा एनर्जी में अनस्टेबल रहती है, तो अनस्टेबल बना के ऊपर बुला रहा है। और ये जो भाप का प्रभाव है इसके ऊपर, ये भाप का प्रभाव इस पर पार्शियल प्रेशर नीचे भी लगा रहा है, या वो कह दो कि सन को रोक रहा है नीचे आने से। तो सूरज बुला रहा है ऊपर और भाप रोक रहा है, ये वेपर्स रोक रहे हैं। एक समय पर जब इतने ज्यादा वेपर्स हो गए, इतने ज्यादा वेपर्स हो गए कि सूरज के ऊपर बुलाने की क्षमता बाय प्रोवाइडिंग हीट एनर्जी और वेपर्स का प्रेस, पार्शियल प्रेशर या सूरज की किरणों को नीचे जाने से रोकना, ये दोनों बराबर हो गए, तो इवेपोरेशन नहीं होगा। तो जब भी actual vapour pressure, saturated vapour pressure, saturated vapour pressure मतलब वो वाला कंडीशन जब सूरज के ऊपर बुलाने की क्षमता और वेपर प्रेशर को रोकने की क्षमता सूरज को, वो बराबर हो गई है, बराबर हो गई है, दैट इज ईडब्ल्यू। और जितना वेपर प्रेशर कम रहेगा, जितना ये वेपर प्रेशर कम रहेंगे तो उतना वो सन को नहीं रोक पाएंगे। तो जितना ईए कम रहेगा उतना ही इवेपोरेशन आपके पास ज्यादा रहेगा। समझे कि नहीं एवरीबॉडी? समझे कि नहीं? समझ गए, समझ, फीलिंग समझे, फीलिंग। टेम्परेचर जितना ज्यादा होगा, बच्चे बच्चे को पता है, उतना ही ज्यादा वो हीट एनर्जी प्रोवाइड करेगा। ज्यादा हीट एनर्जी तो ज्यादा अनस्टेबल, तो इवेपोरेशन ज्यादा होगा, इवेपोरेशन ज्यादा होगा। विंड स्पीड बहुत ही आसान, विंड स्पीड ज्यादा तो इवेपोरेशन ज्यादा, क्योंकि विंड क्या करेगा देखो, बहुत आसान तरीका, सब कॉन्सेप्ट है, सब। विंड आएगा यहां से, तो इन वेपर्स को हटाएगा, तो सूरज अब नीचे जा पाएगा किरणों से, किरणों से जा पाएगा तो ज्यादा इवेपोरेट करेगा। फिर विंड और बढ़ा, तेजी से, तेजी से बढ़ा, तो ये और वेपर्स हटाएगा तो इवेपोरेशन और बढ़ेगा। फिर सन और ज्यादा बढ़ा, तेरी की ऐसी की तैसी, इतना ज्यादा विंड स्पीड बढ़ गई, सारे वेपर्स हट गए, सूरज को कोई रोक ही नहीं रहा है नीचे पहुँचने से, तो और ज्यादा इवेपोरेशन। हाँ, इस स्पीड के बाद, इस स्पीड के बाद फर्दर, फर्दर बढ़ाने से कोई फायदा नहीं है, फर्दर विंड स्पीड बढ़ाने से कोई फायदा नहीं है, समझे कि नहीं? जल्दी से बोलो। अच्छा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जितना ज्यादा होगा वो उस वेपर्स को ऊपर उठने से रोक रहा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जितना ज्यादा होगा उतना ही इवेपोरेशन कम होगा। सॉल्युबल सॉल्ट, बस तुमने ना यूरोप अमेरिका में ऐसे देखा होगा कि वो रिजर्वायर में ऐसी बॉल लगा देते हैं, तो बॉल क्या लगाता है, वो सन को रोक रहा है, सन को रोक रहा है, तो यहाँ नहीं रोक रहा है तो यहाँ से इवेपोरेशन हो रहा है, यहाँ पे वो सन को रोक रहा है, तो बॉल सन को रोक रहा है, बॉल सन को रोक रहा है, बॉल सन को रोक रहा है, तो इवेपोरेशन कम हो रहा है। इसी तरीके से सी वाटर में सोल्यूबल सॉल्ट्स होते हैं, इसी तरीके से सोल्यूबल सॉल्ट्स होते हैं सी वाटर में। तो सी वाटर में सोल्यूबल सॉल्ट्स होते हैं, तो वो क्या करेंगे, सोल्यूबल सॉल्ट्स पानी को रोक, वो मतलब सूरज को रोकेंगे पानी तक पहुँचने में। मतलब अगर एक फ्रेश वाटर लेके है जहाँ पे नमक नहीं है, रिवर है, तो सारा का सारा सूरज पानी पे जा रहा है, लेकिन सी वाटर में पानी के साथ साथ नमक पे भी अब्जॉर्ब हो रहा है, तो सी वाटर में इवेपोरेशन कम होगा, सी वाटर में इवेपोरेशन कम होगा। समझे कि नहीं, समझे कि नहीं? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? नहीं पीयूष, डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है, एम्पेरिकल से निकाल सकते हैं, क्योंकि सी वाटर में नमक होता है, मान लो ये नमक है, तो वहाँ पे, वहाँ पे सूरज की सारी किरणें पानी पर नहीं जा पा रही, कुछ तो जा रही होंगी, कुछ तो जा रही होंगी, सारी किरणें पानी पर नहीं जा रही, तो कुछ किरणें नमक अब्जॉर्ब कर रहा है, तो इवेपोरेशन कम होगा, लेकिन वहाँ पर आपके पास नॉर्मल वाटर में ज्यादा होगा। Okay, depth of water body में तो मजा आ जाएगा बेटा, सारे कॉन्सेप्ट खुल जाएँगे, सारे कॉन्सेप्ट खुल जाएँगे। यहाँ पर है समर्स, सारे कॉन्सेप्ट खुल जाएँगे, ध्यान से देखते रहना भाई, कहानी ध्यान से सुनना। और यह है एकदम ठंडी ठंडी ठंड लग रही है, winters, winters, shallow water body, पानी की डेप्थ कम, डीप वाटर बॉडी, पानी की डेप्थ ज्यादा। विंटर्स में शैलो वाटर बॉडी, पानी की डेप्थ कम, और विंटर में डीप वाटर बॉडी, पानी की डेप्थ ज्यादा। सुनना कहानी बहुत प्यार से, बहुत मजे से। समर्स में क्या होगा कि समर्स में गर्मी हो रही होगी और ये जल्दी पानी वार्म हो जाएगा, और यहाँ ये इतना जल्दी गर्म नहीं होगा क्योंकि बहुत डीप है, लेकिन यहाँ पे सूर्य किरणें फटफट फटफट पहुंचेगी, गर्म कर देंगी, तो ज्यादा टेम्परेचर होगा, ज्यादा टेम्परेचर होगा तो जल्दी इवेपोरेट होगा, तो यहाँ पे इवेपोरेशन यहाँ पे ज्यादा होगा, यहाँ पे इवेपोरेशन यहाँ पे ज्यादा होगा क्योंकि जल्दी गर्म हो जाएगा। डीप में, इतना जल्दी गर्म नहीं हो पाएगा तो वहां पे इवेपोरेशन कम होगा, होगा पर कम होगा। विंटर्स में चलते हैं, जाड़ों में, सर्दियों में। सर्दियों में क्या होगा, कौन भाई देखो चार पांच बच्चे ना मेरे को जानता हूं मैं, चार पांच बच्चे मेरे को कमेंट में लिखते हैं यूट्यूब में कि सर एक्टिंग कम करो, लेकिन आपको मैंने बहुत बार बोला है ये मेरे पढ़ाने का तरीका है, मेरे को पसंद कभी भी मेरी एनर्जी की वजह से मत करना, मेरे को पसंद करना है तो जो मैं पढ़ा रहा हूं वो कॉन्सेप्ट, डेप्थ ऑफ कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है कि नहीं, चीजों को लिंक कर पा रहे हो कि नहीं, उसलिए पसंद करना है, ठीक है। ये मेरे पढ़ाने का तरीका है। जब मैं फ्लो में होता हूं तो मैं इसी तरीके से पढ़ाता हूं क्योंकि मैं उसको खुद एंजॉय कर रहा हूं, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट पे जाना ना कि मेरी एनर्जी पर। अच्छा विंटर पे आता है, विंटर पे आता है, विंटर पे, विंटर पे, विंटर पे, विंटर पे ठंडी ठंडी लहरें हैं, तो ये वाला पानी तो एकदम सिकुड़ा हुआ है, एकदम ऐसे ऊ, ऐसा ऐसा। अच्छा अर्चित थैंक यू अर्चित, वैसे मजाक, एक तुम्हारा सर्टिफिकेट नहीं चाहिए था, ओके मजाक करो, मजाक करो, ठीक है, ओके। <laughs> अब देखना विंटर्स में ये पानी ठंडा हो जाएगा जल्दी क्योंकि बहुत कम डेप्थ है, लेकिन इस पानी पे तो इतनी लंबी चादर है तो ठंडा वो भी होगा विंटर्स में, ऐसा नहीं कि वहां पे उंगली डालोगे जल जाओगे यार, ओह ओह, ऐसा नहीं है, ठंडा वो भी होगा, कंपेरेटिवली कम ठंडा होगा। ये तो यहां पे तो शीत लहरें एकदम पहुंच रही होंगी पानी पे, फटाफट ठंडा कर रही होगी, लेकिन यहां तो इतनी बड़ी ब्लैंकेट है तो यहां तक लेयर वो आपके पास नहीं पहुंच रही होगी शीत लहरें, तो वहां पर कंपेरेटिवली वो गर्म होगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ऐसा पानी डालोगे तो जल जाएगी उंगली, ऐसा नहीं। तो कंपेरेटिव यहां पे, यहां पे इवेपोरेशन ज्यादा होगा क्योंकि उसका टेम्परेचर ज्यादा है। समझ आया तो दो दिल, नहीं समझ आया तो एक दिल कमेंट बॉक्स पर। समझ आया तो दो दिल, नहीं समझ आया तो कम दिल। जल्दी से 40 बच्चे देख रहे हैं, लेट इट में 50 बना दो यार। जो भी मैं एनर्जी लगा रहा हूं, पसंद आ रहा है तो लाइक करना सेशन को, और यदि पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। सब्सक्राइब से आपका कोई सेशन मिस नहीं होगा। एवरीबॉडी, एवरीबॉडी जल्दी से शेयर कर दो इसको हर जगह। सरफेस एरिया, जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा, एरिया एक्सपोज टू सन, उतना इवेपोरेशन ज्यादा होगा। अच्छा, कंजर्वेशन के लिए देखो बहुत सारे तरीके हैं। रिजर्वायर बनाया जाता है पानी के लिए, रिजर्वायर बनाया जाता है पानी के लिए, तो अगर वो पानी ही इवेपोरेट हो गया तो ह्यूज अमाउंट में लॉस हो जाएगा। वो पानी ही इवेपोरेट हो गया तो ह्यूज अमाउंट में लॉस हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है, ओके। अब मेरे पास शैलेंद्र भाई देख के बताना पड़ेगा, ईमानदारी से बोलूं मैं, तुम, मैं तुम्हारा कमेंट नेगलेक्ट कर दो, तुम कहोगे सर को पता ही नहीं है। <laughs> मेरे को देख के बताना पड़ेगा, खुद ही बोल देता हूं। <coughs> अच्छा, रिजर्वायर बना जाता, रिजर्वायर बनाया जाता है पानी को स्टोर करने के लिए, और इवेपोरेशन से अगर वो लॉस हो गया तो फिर फायदा क्या है? तो इसलिए उसको बचाने के लिए तीन तरीके होते हैं। पहला तो मैकेनिकल कवर्स लगा दो, टिन मैकेनिकल कवर्स लगा दो, मैकेनिकल कवर्स, एक comment only one time please, mechanical covers लगा दो। दूसरा क्या है कि reduce surface area, surface area छोटा बनाओ भाई, ऐसा नहीं कि एकदम आ जाओ सर इवेपोरेट कर लो मेरे को। और तीसरा है कुछ केमिकल्स होते हैं जैसे कि सिटाइल अल्कोहल, जैसे कि स्टेराइल अल्कोहल, इनको आयुपैक नाम होता है हेक्साडेकनल और ऑक्टाडेकनल। तो इन लेयर्स को, इन, इन, अ, दारू को, सिटाइल अल्कोहल और स्टेराइल अल्कोहल को, दारू नहीं है, इन केमिकल्स को वाटर में डाल दो। ये एक नॉन टॉक्सिक होते हैं, ये ओडरलेस होते हैं और फ्री सर्कुलेशन ऑफ ऑक्सीजन के नीचे कोई एक्वेटिक लाइफ है तो वहां पे फ्री सर्कुलेशन ऑफ ऑक्सीजन हो पाए, मरे ना। और ये ऊपर एक लेयर बिछा देते हैं जो सन को रोकते हैं पेनिट्रेट होने से, ठीक है। अच्छा, अब इवेपोरेशन नापने के भी वही तरीके हैं। इवेपोरेशन नापने के वही, ऐसा रखो धूप में यहाँ पे पानी पांच मिलीमीटर था और अगले एक घंटे में पानी हो गया यहाँ पर तीन मिलीमीटर, तो मैं इवेपोरेशन लिखूंगा टू मिलीमीटर पर डे। अब इनके डायमीटर के हिसाब से इनका नाम अलग-अलग हो गया, ठीक ना। तो आपको जो एक्चुअल इवेपोरेशन होगी वो होगी some constant into pan evaporation. जैसे पैन इवेपोरेशन यहाँ पे कितना आया टू एम एम, तो एक्चुअल इवेपोरेशन जो होगी ना वो कांस्टेंट इनटू पैन इवेपोरेशन होगी, और वो कांस्टेंट की वैल्यू आपको ये लेनी है, ये वाली नहीं लेनी, ये लेनी है। वैसे एग्जाम में गेट में दे रखा होगा, ईएस में आपको याद रखना पड़ेगा, गेट में दे रखा होगा, ईएस में आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। लेक इवेपोरेशन होगी कांस्टेंट इनटू पैन इवेपोरेशन, क्योंकि लेक की और पैन की बराबर नहीं होती है भाई, क्योंकि पैन में ना जब ये आपके पास ये ये गर्म हुआ ना तो ये कंडक्टर की तरह काम करता है। असली की गंगा नदी में साइड के जो कोने हैं वो कंडक्टर नहीं है, वो मिट्टी है वहां पर, तो पैन में इवेपोरेशन थोड़ी ज्यादा हो सकती है। तो हमारे पास एक्चुअल में, क्योंकि पैन तो खुद भी कॉपर वॉपर का होता है तो कंडक्शन से गर्मी हो जाती है, तो एक्चुअल में कम होती है, तो आपके पास एक्चुअल इवेपोरेशन जो होगी वो कांस्टेंट इनटू पैन इवेपोरेशन होगी, वो कांस्टेंट की वैल्यू इतनी होगी। कितने रखनी चाहिए हमको एरिड में इतने, एक स्टेशन तीस हजार किलोमीटर स्क्वायर पे इतने पे इतने, इतने पे इतने। अच्छा, अब ये याद करना है कि नहीं दोस्तों, गेट के लिए नहीं याद करना, ईएससी के लिए आपको ये डाटा याद करना पड़ेगा। अच्छा, एक मेहराव भाई साहब थे, एक मेहराव भाई साहब ने इक्वेशन दी कि इवेपोरेशन जो होगा मिलीमीटर पर डे में वो केएम होगा। केएम होता है कांस्टेंट जो पॉइंट थ्री सिक्स होता है और पॉइंट फाइव होता है, डिपेंडिंग कि वो शैलो है डीप है, एग्जाम में दे रखा होगा। ईडब्ल्यू होगा saturated vapour pressure millimetre mercury में, ईए होगा actual vapour pressure millimetre mercury में, वी नाइन होगा वेलोसिटी एट नाइन मीटर अबव, और velocity at any height Velocity at any height is some constant into h की power one by seven. Velocity at any height is equal to constant into h की पावर वन बाय सेवन। तो ये एक मेयर्स ऑफ इक्वेशन भी है। अच्छा, अब यहां से देखो ऐसा क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब इवेपोरेशन आपको निकालना है, तो इवेपोरेशन का फॉर्मूला कितना था, K M into E W minus E A into one plus V nine by sixteen. अच्छा, अब के एम की वैल्यू अगर नहीं दे रखी होती है तो हम पॉइंट थ्री सिक्स ले लेते हैं, <clears throat> ठीक है, नहीं तो दे रखी होगी एग्जाम में। ई डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है, कितनी है 17.54। ई डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है 17.54। ई ए की वैल्यू कितनी है 7.02, ओके, और V nine by sixteen. Velocity at any height का फॉर्मूला कितना होता है, सी एच की पावर वन बाय सेवन। तो velocity at 1 metre above कितना था, 16। Velocity at 1 metre above C into H की power one by seven. Velocity at 1 metre above कितना था, 16, सी इंटू 1 की पावर वन बाय सेवन। तो वेलोसिटी एट 9 मीटर अबव कितना रहेगा, सी इंटू 9 की पावर वन बाय सेवन। अब इसको डिवाइड करोगे तो सी से सी कट जाएगा, वी नाइन मेरे को इतनी बार पढ़ा चुका हूं, याद आ रहा है कुछ 21.89 कुछ रहता है, और वो आप यहाँ पे पुट करोगे तो ये वैल्यू 7.02 एम एम पर डे के आसपास आती है। मजा आया, समझे कि नहीं? Everybody let me know, everybody let me know, समझे कि नहीं? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, दो, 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 चलो एनालिटिकल मेथड इतना नहीं आता है, आ जाओ इन्फिल्ट्रेशन पे। हमारा सिलेबस क्या था, पी कितनी बारिश हुई, या तो इवेपोरेट होगा या इन्फिल्ट्रेट होगा या जमीन के ऊपर जाएगा। पी हो गया, ई हो गया। अब आ रहे हैं हम इंपॉर्टेंट I और आर पर, जिसमें मैंने आपको पहले ही स्लाइड पे बता दिया था कि आई और आर से इन्फिल्ट्रेशन में पढ़ना है फाई, डब्ल्यू और हॉटन्स कर्व, और आर में पढ़ना हाइड्रोग्राफ। 90% क्वेश्चन यहीं से आते हैं, तो दिल थाम के बैठिएगा, हर एक पॉइंट ध्यान समझिएगा, थोड़ा सा समय और, क्योंकि इंपॉर्टेंट तो है लेकिन मैं कॉन्सेप्ट और फॉर्मूले बहुत कम है तो जल्दी हो जाएगा ये। इंपॉर्टेंट तो है लेकिन इसमें कॉन्सेप्ट और फॉर्मूला बहुत कम है तो जल्दी हो जाएगा। और सब के सब यार 2 मिनट थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं। और दोस्तों मैं बता रहा हूं आपको सबसे इंपॉर्टेंट सेशन जो होने वाला है जनवरी के लिए, वो होने वाला है आपके पास ये। तो कौन-कौन यहां पर आएगा मेरे को पहले ही बता दो, कौन-कौन यहां पर आएगा। हो सकता है मैं फिर उसके लिए कोई प्राइवेट लिंक भी शेयर करूं जो हर के लिए ना हो। ओके, ऑल्दो <clears throat> जल्दी से बता दो कौन-कौन आएगा। जनरली हम पब्लिक ही रखेंगे। कौन-कौन आएगा यहां पर। हर एक मिनट के लिए एग्जाम में आप एक-एक दिन तैयारी करते हैं।
180 मिनट किस तरीके से करने हैं, क्या दो मार्क्स के क्वेश्चन पहले करने हैं, क्या एक मार्क्स का क्वेश्चन पहले करना है, ये सारे डाउट आपके पास रहते हैं। और ये सारे डाउट मैं आपको बताऊंगा कल सवा ग्यारह बजे, कल सवा ग्यारह बजे। और बिल्कुल नॉन टेक, ये, ये मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है, अभी इसको लाइक भी कर दो। ये मैंने लिंक शेयर कर दिया है, अभी इसको लाइक भी कर दो। सारे लिंक एक ही हैं। अभी आपके पास हैं आठ लाइक और आप हैं चालीस बच्चे। सर लाइक करने से क्या हो, कुछ नहीं होता है लाइक करने से भाई, यूट्यूब रिकमेंड ज़्यादा करेगा जिस पर लाइक होंगे, नहीं तो आपके लाइक से ऐसा तो मेरे को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बस यूट्यूब ज़्यादा रिकमेंड करेगा तो ज़्यादा बच्चे आएंगे। और जब मैंने कोई मेहनत करी है तो ऑब्वियसली यार मैं चाहूँगा, इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है कि अगर मैंने मेहनत करी है तो मैं चाहूँगा कि मैक्सिमम बच्चे उसको देखें। ठीक है, देखो इतना सारा हो गया हमारा, बहुत छोटा सा बच्चा है। I R important है लेकिन सिलेबस उसका बहुत कम है। ओके, तो सवा ग्यारह बजे कल इसी चैनल पर है, और लाइक कर देना सेशन को एकदम अभी ही। लिंक मैंने आपको दे दिया है वहां पर, लाइक किसको, वो लिंक वाले को, ठीक है, जो मैंने लिंक दिया है उसको लाइक, ठीक है, और इस वाले सेशन को सब्सक्राइब कर लेना। चलो आ जाओ, आ जाओ। <clears throat> अच्छा, अब जितना भी पानी आया प्रेसिपिटेट, उसमें से कुछ रन ऑफ रहेगा, कुछ नीचे चल जाएगा। इन्फिल्ट्रेशन और परकोलेशन में क्या डिफरेंस बताया था अभी अभी भाई? इन्फिल्ट्रेशन और परकोलेशन में क्या डिफरेंस बताया था अभी अभी? इन्फिल्ट्रेशन और परकोलेशन में क्या डिफरेंस बताया था? पर इन्फिल्ट्रेशन मतलब वह पानी जो नीचे गया, इन्फिल्ट्रेशन मतलब वो पानी जो नीचे गया, परकोलेशन मतलब वो पानी जो बहुत नीचे चला गया, मतलब उसके वापस आने की कोई गुंजाइश नहीं। इन्फिल्ट्रेशन वाला पानी तो हो सकता है यहां से गया, देखो इन्फिल्ट्रेशन बताता हूं क्या है, देखो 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 देखो, मजा आएगा मजा आएगा मजा आएगा मजा आएगा। इन्फिल्ट्रेशन परकोलेशन में डिफरेंस, ये कोई ग्राउंड लेवल था और यहां पे नदी थी कोई, अब यहां से बारिश हुई, ये पानी, ये हो गया इन्फिल्ट्रेशन, हर पानी को इन्फिल्ट्रेशन कहते हैं। अब यहां से जो एकदम नीचे चला गया ना, that is percolation. और इन्फिल्ट्रेशन का हो सकता है इन्फिल्ट्रेशन का कुछ पार्ट ऐसे बाद में वहां भी मिल जाए, बाहर भी मिल जाए। तो इन्फिल्ट्रेशन तो हर एक पानी हुआ, हर एक पानी जो नीचे चला गया एक बार, that is infiltration. पर परकोलेशन जो बहुत नीचे चला गया, ठीक है। अब इन्फिल्ट्रेशन हमें नापना है, थोड़ा सा ध्यान से बेटा, आप थोड़ा इंपॉर्टेंट है ना। अब इन्फिल्ट्रेशन के ना हमें तीन चीजें पढ़नी है, एक पढ़ना है हॉटन्स कर्व, एक पढ़ना है फाई इंडेक्स, एक पढ़ना है डब्ल्यू इंडेक्स, और मजा आ जाएगा, बहुत सारी चीज नहीं पता चलेंगी। अब हॉटन्स कर्व पर भाई हॉटन्स भाई साहब ने क्या कहा कि अगर मैं एक ग्राफ बनाऊं, ध्यान समझना, टी का, उसके बाद एक क्वेश्चन भी करेंगे, मस्त क्वेश्चन, उसके बाद एक मस्त क्वेश्चन ये करेंगे, और इन्फिल्ट्रेशन चाहे मिलीमीटर पर आवर में लिखूं, सेंटीमीटर पर आवर में लिखूं, तो आपके पास वो इन्फिल्ट्रेशन शुरुआत में होगी ज्यादा और धीरे धीरे होती जाएगी कम।
शुरुआत में सारे वॉइड्स ओपन हैं, वहां से पानी नीचे जा सकता है। धीरे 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 आपके पास वॉइड्स कम होने लगेंगे और कम होने लगेंगे तो आपके पास आ, कुछ इंप्योरिटी से ब्लॉक होने लगेंगे, तो इन्फिल्ट्रेशन होते जाएगी कम, क्योंकि कुछ वॉइड्स पानी से भर गए, इंप्योरिटी से ब्लॉक हो गए। अच्छा, अगर मैं दो ग्राफ ऐसा बनाऊं तो आप सभी को पता है कि ये वाला ग्राफ होगा सैंड का, क्योंकि सैंड की परमेबिलिटी ज्यादा रहती है, ये वाला ग्राफ होगा क्ले का, क्ले की इन्फिल्ट्रेशन कम होगी, सैंड की ज्यादा होगी। अच्छा, अब इस ग्राफ को हॉटन साहब ने कहा था। हमारे ना एक मजबूरी है कि आप, मजबूरी तो नहीं कह सकते हैं, हम इंडिया में इसलिए हॉटन्स का हमारा एक चैप्टर है। यूएस में हाइड्रोलॉजी अलग सब्जेक्ट रहता है, हॉटन्स का अलग सब्जेक्ट रहता है, वहां पे एक हॉटन्स का एक सब्जेक्ट ही है पूरा। अच्छा, इस देखो बच्चे कम हैं आज, नॉर्मली बच्चे बहुत ज्यादा रहते हैं, आज कम है, चालीस ही बच्चे देख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चालीस होंगे या चार होंगे दोस्तों, एनर्जी और पढ़ाने का इन डेप्थ कंटेंट सेम रहेगा, ये मैं आपसे वादा करता हूं। मैं देखो ईमानदारी से बोल रहा हूं, कोई भी टीचर चाहेगा वो पढ़ाए चार हजार बच्चे आए, मैं भी चाहता हूं, इसमें क्या बुरा है, इसमें क्या बुरा है, और करेंगे उस तरीके से मेहनत की चार हजार बच्चे भी आएंगे एक दिन। जीरो से चैनल स्टार्ट किया था, ये जीरो से चैनल स्टार्ट किया था हमने, और आज यहां तक पहुंचा है और कल इससे आगे भी पहुंचेगा। और जब मैंने जीरो से स्टार्ट किया था, मैंने आपको बताया था मेरा सपना है कि आने वाले दिनों में अगर सौ बच्चे सिविल के सेलेक्ट कर रहे हैं किसी भी एग्जाम में, तो उसमें से नब्बे या अस्सी इस प्लेटफॉर्म के हों। सौ में सौ, हाइपोथेटिकल बात, फालतू बात नहीं कर रहा हूं, सौ में से अस्सी या नब्बे, अभी भी बहुत सारे हैं, लेकिन उसको उस लेवल तक पहुंचाएंगे पूरा। चलो, और उसमें आपका साथ है, बहुत सारे बच्चे लगातार साथ देते भी हैं, और मतलब क्या उसमें अगर मैं ये बोल दूं कि उनका धन्यवाद देता हूं तो शायद बहुत छोटी चीज होगी ये। चलो <clears throat> अब सुनना, ये धीरे धीरे कम हो रही है, ठीक है। किस हॉटन्स ने कहा कि किसी भी समय टी पर, हॉटन्स साहब ने कहा किसी भी समय टी पर, किसी भी समय टी पर जो इन्फिल्ट्रेशन होगा एफ टी, किसी भी समय टी पर जो इन्फिल्ट्रेशन होगा एफ टी, वह एफ टी की वैल्यू रहेगी आपके पास फाइनल इन्फिल्ट्रेशन एफ एफ, या फाइनल आफ्टर सम टाइम ये कांस्टेंट हो जाता है, that is called F F, और इनिशियल इन्फिल्ट्रेशन को कहते हैं एफ नॉट. तो वो रहेगी किसी भी समय पर इन्फिल्ट्रेशन आपके पास एफ टी रहेगा F F plus F naught minus F F into E की पावर माइनस के टी, के है डी के कांस्टेंट जिसकी वैल्यू गिवन होगी। तो F T is equal to किसी भी समय पे ये आपका रहेगा कर्व का इक्वेशन। इसको आप चाहे तो किसी भी समय पे बोल लो या बोल लो कर्व की इक्वेशन, कि इस कर्व की ये इक्वेशन है, इसको बोलते हैं हॉटन्स कर्व। अच्छा, डेप्थ कितनी होगी?
मेरे पास इसका जो एरिया होगा, area under the curve, area under curve is equal to depth of water infiltrated, is equal to depth of water infiltrated. सही बात है। अरे ये भाई, ये इन्फिल्ट्रेशन किसमें होगी, मिलीमीटर पर आवर या सेंटीमीटर पर आवर में? इनटू आवर करोगे, टी किसमें होगा, आवर में, तो मिलीमीटर बचेगा, that is depth of water. ठीक है, फाई और डब्ल्यू पर भी आ रहा हूं। ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपके पास, that last for six hours. आपके पास ऐसा था और ये था, आंसर बताओ फटाफट से। और आपके पास जो वैल्यू थी वो थी टेन, एफ नॉट की वैल्यू थी टेन और फाइनल इन्फिल्ट्रेशन की वैल्यू थी फाइव और के की वैल्यू थी आपके पास पॉइंट नाइन फाइव। तो किसी भी समय पर इस कर्व की जो इक्वेशन एफ टी होती है वो होती है फाइनल इन्फिल्ट्रेशन, देखते रहना formula, F F plus F naught minus S F F, ten minus five five, E की power minus point nine five into T. तो सिक्स आवर तक टोटल डेप्थ कितना होगा, इस एफ टी डी टी को मैं इंटीग्रेट कर देता हूँ zero to six, that will be area and that will be depth. Zero to six को इंटीग्रेट करो, फाइव प्लस फाइव इंटू ई की power minus point nine five T D T पर, that will be answer coming thirty five point two four, ऐसा कुछ आ जाएगा, चेक कर लेना, चेक कर लेना, मैं एग्जैक्ट वैल्यू पे नहीं जा रहा हूँ, हो सकता है ऊपर नीचे कुछ थर्टी फोर पॉइंट हो, थर्टी फाइव पॉइंट हो, चेक कर लेना। समझे कि नहीं सबके सब एक बार बता दो कमेंट सेक्शन पर, सबके सब कमेंट सेक्शन पर समझे कि नहीं जल्दी से बता दो। किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत? ओके, इसी के बीच द गॉड ऑफ इलेक्ट्रिकल, जिनको उनके बच्चे पावर सिस्टम ऑफ गॉड से नाम, हमने नहीं नाम दिया सर का, बच्चों ने ही नाम दिया पावर सिस्टम के गॉड, उनको स्वागत कर दीजिए सबके सब दो दिल के का, दो दिल से, दो दिल सबके सब बता देना आशुतोष सर के लिए, एक दिल उनके इलेक्ट्रिकल के कोर के लिए और एक दिल उनके एथिक्स करंट अफेयर्स जैसे बाकी सब्जेक्ट्स नॉन टेक में जो लेते हैं। Hi guys, hi sir, watching you in full action in a privilege, not just students but even I, अरे सर बिग फैन तो मैं हूं सर आपका। ओके, सब के सब दो दिल बना देना। ओके आशुतोष सर, कल मेरा एक सेशन है इलेवन फिफ्टीन पे, जो आपके बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। आप प्लीज अपने इस जगह हर जगह पर शेयर कर दीजिएगा। ये रहा सेशन इलेवन फिफ्टीन पे। क्यों मैं आपको बोल रहा हूँ सर, क्योंकि अपने आप सेशन उस वगैरह में उसको शेयर कर दीजिएगा। ये वाला इलेवन फिफ्टीन पी एम पर तीन घंटे का मैक्सिमम यूटिलाइज कैसे करना है वो वाला चीज। ओके, तो आगे चलते हैं अब, ठीक है, चलो next question. Good evening, good evening sir. Next question, अब ये कह रहा है कि हमारे पास कुछ बारिश हुई, है ना। और वो बारिश की जो कर्व है उस एफ टी की इक्वेशन है six plus sixteen into E की पावर माइनस टू टी, और पूछ रहा है कि एवरेज इन्फिल्ट्रेशन कितना हुआ, एवरेज इन्फिल्ट्रेशन कितना हुआ। बिल्कुल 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 सर, सेशन में भी अपने सेशंस में भी शेयर कर दीजिएगा। ओके, अब टोटल डेप्थ कितनी होगी तीन घंटे में? टोटल इनफिल्ट्रेटेड, इनफिल्ट्रेटेड की स्पेलिंग ठीक ठीक लगा लेना। डेप्थ कितनी होगी? Area of this curve zero to three, six plus sixteen into E की power minus two T into D T. तो एवरेज इन्फिल्ट्रेशन कितना हुआ भाई? Total distance upon time average speed होता है। तो ये जो वैल्यू आई, ये जो वैल्यू आई अपॉन थ्री आवर्स, eight point something answer आ जाएगा, एट पॉइंट समथिंग आंसर आ जाएगा। समझे कि नहीं एवरीबॉडी? जल्दी से कमेंट बॉक्स, जल्दी से कमेंट बॉक्स, जल्दी से कमेंट बॉक्स। समझे कि नहीं सब के सब? Hello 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 Shantu, कहाँ थे भाई शांतु? अभी आ रहे, कहाँ थे शांतु भाई, कहाँ थे यार? Anushree hello everybody, hi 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 hi. Eight point six six Neha Bilari कह रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करते रहना। गुड इवनिंग। ओके, इसके बाद आगे चलते हैं हाइटो। अब देखो मैंने इन्फिल्ट्रेशन के तीन पार्ट बताए थे, हॉटन्स कर्व हो गया, फाइव और डब्ल्यू पर चलते हैं। ये एक होता है हाइटोग्राफ, और हाइटोग्राफ क्या होता है? Rainfall intensity versus time graph, rainfall intensity versus time graph. अब देखो ये सारी बारिश हुई है टी वन समय पे इतनी इंटेंसिटी से, टी टू समय पे इतनी इंटेंसिटी से, टी थ्री समय पे इतनी इंटेंसिटी से, टी फोर पे इतनी इंटेंसिटी से, टी फाइव पे इतनी इंटेंसिटी से। और ओके शांतु, और मैं कह रहा हूं कि ये है एवरेज इन्फिल्ट्रेशन, एवरेज इन्फिल्ट्रेशन। अब इसमें यार तुम खुद ही चैंपियन हो कि जितना ये बारिश हुई थी टोटल, इसमें से ये पानी क्या है, ये ए वन क्या है, जितना पानी नीचे गया, इतनी बारिश हुई थी, जैसे मान लो सेवन हुई बारिश, seven M M per hour, five infiltration, तो फाइव नीचे चला गया, टू रन ऑफ हो गया। वापस बोल रहा हूँ, सपोज ये वैल्यू फाइव है, तो सेवन इन बारिश हुई, फाइव नीचे गया, टू रन ऑफ हुआ। यहाँ पे ए टू इन्फिल्ट्रेशन, यहाँ पे ए थ्री इन्फिल्ट्रेशन। अब यहाँ पे क्या था कि फाइव इन्फिल्ट्रेशन थी, लेकिन बारिश ही टू ही आई, बारिश टू ही आई, तो टू का टू पर नीचे चला गया। ये कितना है ए फोर, और ये कितना है ए फाइव इन्फिल्ट्रेशन। और ऊपर का चीज क्या है भाई, ये रन ऑफ है, ये क्या है? रन ऑफ। अरे भाई सेवन बारिश आई, फाइव इन्फिल्ट्रेशन हुई, तो बाकी रन ऑफ है ना। सेवन बारिश आई, थ्री ही बारिश हुई, सेवन मतलब एवरेज इन्फिल्ट्रेशन हो सकता था, थ्री बारिश हुई, तो सारा का सारा नीचे चला जाएगा, रन ऑफ आएगा ही नहीं कुछ। अच्छा, अब यहां से डब्ल्यू इंडेक्स क्या होता है? डब्ल्यू इंडेक्स होता है जितना पानी नीचे गया, A one plus A two plus A three plus A four plus A five, जितना नीचे पानी गया उतना पूरे टाइम में, दैट इज डब्ल्यू। डब्ल्यू मतलब टोटल इन्फिल्ट्रेशन, टोटल सब्जेक्ट का एवरेज, आपकी दसवीं में सारे सब्जेक्ट्स का एवरेज। फाई क्या होता है? सिर्फ बड़े वाले पीरियड ए वन, जहां पे रन ऑफ भी आ रहा था, फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ टाइम में रन ऑफ आया है, सिर्फ उनका एवरेज। अब कोई भी बच्चा, कोई अंधा बच्चा भी बता सकता है कि phi greater than equal to W है, क्योंकि डब्ल्यू आपके सारे सब्जेक्ट्स का एवरेज है, डब्ल्यू आपके सारे सब्जेक्ट्स का एवरेज है, और फाई आपके पास एवरेज है, फाई आपके पास एवरेज है सिर्फ बड़े वाले सब्जेक्ट्स का, डिस्टिंक्शन वाले का। फाई आपके पास है सिर्फ बड़े वाले सब्जेक्ट्स का, डिस्टिंक्शन वाले का। और दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आने वाला है चीज, जो कि मैं आपको कैसे दिखाऊं, जोशी सर आप उसका लिंक शेयर कर दीजिए, जोशी सर उसका लिंक शेयर कर दीजिए। Twenty five plus twenty five, date और टाइम भी बता देना जोशी सर, मेरे को भी याद नहीं आ रहा है। Twenty five plus twenty five English channel में हम आने वाले हैं सिविल के लिए। ट्वेंटी फाइव सोम और ट्वेंटी फाइव एफ एम के हमारी तरफ से क्वेश्चन की ये अटकने चाहिए एग्जाम में, अटकेंगे नहीं अटकेंगे गारंटी हम लेते ही नहीं है, गारंटी हम लेते नहीं। हम ऐसे पच्चीस क्वेश्चन ला रहे हैं जो अटकाने हैं हमको एग्जाम में, वो अटकेंगे नहीं अटकेंगे वो एग्जाम के बाद आप बता देना हमको। पच्चीस मैं सोम के और पच्चीस जोशी सर। ओके, डेट और टाइम आपको मैं अपडेट कर दूंगा, ये जोशी सर भी अपडेट कर रहे होंगे। ओके, इसके बाद जो फाई समझ गए, डब्ल्यू समझ गए, फाई सिर्फ बड़े वाले पीरियड का एक्सेस, डब्ल्यू सबका। और अगर कोई इनिशियल लॉस हो रहा है, ये देखो ये आपके पास लिंक डाल दिया है जोशी सर ने, इसको लाइक कर देना, और जोशी सर आप टाइम और डेट भी बता देना सबके सब। अच्छा, दूसरा क्या कह रहा था मैं, दूसरा मैं क्या कह रहा था आपको यहां पर, हाँ, अगर कोई इनिशियल लॉसेस हुए हैं फोटोसिंथेसिस या किसी और चीजों में, तो वो लॉसेस भी मैं फाई में इन्फिल्ट्रेशन ही मानूंगा। कोई पानी गड्ढे में चला गया है ना, इन्फिल्ट्रेट नहीं हुआ था, गड्ढे में चला गया, उसी को भी मैं इन्फिल्ट्रेशन मानूंगा। हेलो आशीष, ठीक है, आपका क्वेश्चन है सॉल्व कर लेना, पॉइंट थ्री इसका आंसर आएगा, पॉइंट थ्री इसका आंसर आएगा थर्टी वन को एट बजे। ओके, और जोशी सर कल सवा ग्यारह बजे वाले बच्चे के लिए नहीं, सवा ग्यारह वाले सेशन के लिए नहीं बोलोगे बच्चे को जैसे तीन घंटे में क्या करना है एग्जाम में। Okay, just kidding. Okay, rational formula है कि पीक डिस्चार्ज कितना रहता है, पीक डिस्चार्ज रहता है किसी भी जगह के लिए one, one by thirty six K, K आपके पास रन ऑफ कोफिशिएंट है, पीसी है rainfall intensity in centimetre per hour, Q P Q max में आएगा, और ए है आपके पास एरिया इन हेक्टेयर्स।
area in hectares. Abhinav sir you are best, बिल्कुल आशीष मैं एग्री करता हूं बिल्कुल। ओके ठीक है, तो ये रेशनल फॉर्मूला है, ये आपके पास डिकेंस फॉर्मूला है, ये राइस फॉर्मूला है, ये इंग्लिश फॉर्मूला है, ये नॉर्थ इंडिया के लिए है, ये आपके पास सेंट्रल इंडिया के लिए है, वो आपके पास वेस्टर्न घाट्स महाराष्ट्र रीजन के लिए है। क्यूपी इससे कभी भी न्यूमेरिकल नहीं आता है, बस यही क्वेश्चन आता है कि डिकेंस के हिसाब से QP is equal to C into A की पावर एन, एन कितना है थ्री बाय फोर या वहां के टू बाय थ्री। कैसे याद रखना है, यहाँ पे कितने शब्द हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये थ्री प्लस फोर सेवन, एक दो तीन चार पांच, टू प्लस थ्री फाइव, उधर के लिए नहीं करना, उधर के लिए नहीं करना है, ठीक है। ओके द अच्छा रिस्क कितना, अगर किसी, इसको छोड़ो, इसको छोड़ो, सिंपल बात से मैं बताता हूं। पी अगर किसी की भी प्रोबेबिलिटी है आने की, probability of flood coming, probability of flood coming, और क्यू है probability of flood not coming, not coming, तो रिलायबिलिटी क्या होती है कि फ्लड ना आए, रिलायबिलिटी क्या होती है कि फ्लड ना आए, तो पहले साल ना आए क्यू, एंड दूसरे साल ना आए क्यू, एंड तीसरे साल ना आए, एंड चौथे साल ना आए, तो ऐसे एन सालों तक ना आए रिलायबिलिटी। क्यों ना आए, ना आए, ना आए, ना आए, ना आए, रिलायबिलिटी, रिलायबल हूं, ब्रिज बनाया तो रिलायबल हूं, टूटेगा नहीं। और एनीथिंग अदर देन दैट, उसके अलावा कोई भी चीज is risk. Thirty percent reliability, seventy percent risk, point three reliability, point seven risk. और टाइम पीरियड क्या रहता है, वन बाय पी। किसी का टाइम पीरियड पचास साल है, किसी का टाइम पीरियड पचास साल है, तो उसके एक साल में आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, अगर वो पचास साल बाद ऑन एन एवरेज आता है तो एक साल में आने की प्रोबेबिलिटी वन बाय पचास होगी। ओके, स्पेशल केस वन और टू रिलायबिलिटी और यही था। अच्छा, अगर कोई चीज मान लो आपके लगा ला कि डिस्चार्ज आएगा भाई नदी पे हजार, और तुमने बनाया पुल पंद्रह सौ के लिए कि पंद्रह सौ का आए तब भी पुल ना टूटे, तो उसका सेफ्टी फैक्टर कितना होगा, उसका सेफ्टी फैक्टर कितना होगा, वन पॉइंट फाइव, और सेफ्टी मार्जिन कितना होगा उसके लिए पांच सौ। ठीक है, ये क्वेश्चन आप कर लीजिएगा, मैं पीडीएफ में आपको दे दूंगा। और ये गम्बल्स फॉर्मूला है, थ्योरेटिकल, वो वाला पुराना वाला था स्टैटिस्टिकल प्रोबेबिलिटी, ये है आपके पास थ्योरेटिकल प्रोबेबिलिटी। ये क्या कहता है कि एक्स टी मतलब peak discharge is equal to X bar मतलब mean discharge plus K T into sigma. K T मतलब के टी को क्या कहते हैं हम, Y T minus Y N bar S N, S N. S N में कोई हीरो नहीं बनने का वैल्यू दे रखी होगी, वाई एन बार में कोई हीरो नहीं बनना है वैल्यू दे रखी होगी, और वाई टी की वैल्यू होती है minus L N, that is log base to E, minus L N, L N T upon T minus one. तो यहां से आप पीक डिस्चार्ज निकालते हैं। ये गेट में नहीं आता है, आज तक कितनी बार गेट में आया है, जीरो बार। X T is equal to X bar plus K T into sigma. X bar average discharge दे रखा होगा, के टी यहां से निकालोगे, सिग्मा स्टैंडर्ड डेविएशन। और अगर ये तो ये वैल्यू की पीक डिस्चार्ज कितना आएगा कि भाई सचिन तेंदुलकर एक सौ बाईस रन मारेगा, अब लेकिन तुम ज्योतिष तो हो नहीं कि एग्जैक्ट तुमने 122 बोल दिया तो 122 ही मारेगा, वो तो भाई हो सकता है कि कम रन मारे या ज्यादा रन मारे, तो तुम थोड़ा सौ श्योर होना चाहते हो, तुम 122 नहीं, एक्सटी नहीं बोलना चाहते हो, पीक डिस्चार्ज इतना आएगा इतना नहीं बोलना चाहते हो, तुम बोलना चाहते हो दो वैल्यू एक्स वन ये कि भाई 122 रन नहीं, सचिन मारेगा 80 रन से ज्यादा 140 रन से कम, ये वैल्यू देना चाहते हो एक्स वन और एक्स टू। तो उसके लिए ये फॉर्मूला है जो एग्जाम में आने के चांस लगभग लगभग ना के बराबर हैं। गेट में ईएसई में आ सकता है कि ऐसे ऐसे आपको ये वैल्यूज निकालनी है। कैचमेंट एरिया आपको बता दिया था। अच्छा, हाइड्रोग्राफ क्या होता है सुनो, मेरे पास ये बाथरूम है, वॉशरूम, ये वॉशरूम है, और तुम सोचो वॉशरूम की छत तोड़ दी तुमने, ऊपर से छत तोड़ दी, और ये है आउटलेट। अब आउट बाथरूम में जो भी पानी गिरता है वो यहां जाता है, वो इस छेद में जाता है, उसका स्लोप इस तरीके से होता है, ढलान इस तरीके से होता है कि यहां पे जाता है। और यहां पे बैठ गया मैं, कहीं भी बैठ जाता हूं मैं भाई, कहीं भी बैठ जाता हूं, और यहां पे बैठ के मैं बना रहा हूं Q versus T graph, discharge versus time graph, discharge versus time graph. तो अगर मैं यहां पे डिस्चार्ज वर्सेस टाइम ग्राफ बनाऊं तो सारे बच्चों को पता है कि शुरुआत में भाई यहां, शुरुआत में यहां, यहां का पानी यहां पहुंचेगा, यहां का पानी थोड़ी देर में यहां वाला पानी भी पहुंचने लग जाएगा, थोड़ी देर में यहां वाला पानी भी पहुंचने लग जाएगा, तो डिस्चार्ज बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, और जब बारिश रुक जाएगी तो धीरे धीरे करके डिस्चार्ज कम भी होता जाएगा। जितने भी हाइड्रोग्राफ में क्वेश्चन आते हैं वो मैक्सिमम इससे सॉल्व होंगे कि area of hydrograph is equal to volume of water, area of hydrograph is equal to volume of water, क्योंकि ये मीटर क्यूब पर सेकंड है discharge, metre cube per second into second, metre cube बचेगा। एरिया ऑफ हाइड्रोग्राफ क्यों बढ़ रहा है, वो क्यों बढ़ रहा है वापस बता रहा हूं कि जैसे मान लो ना ये कैचमेंट एरिया है ये, अब मैं यहां बैठ गया, कहीं भी बैठ जाता हूं मैं, तुम्हें पता ही है, मैं यहां बैठ गया, शुरुआत में जो पानी आ रहा है वो पास पास से ही आएगा, थोड़ी देर में यहां से भी आ जाएगा तो डिस्चार्ज बढ़ेगा, थोड़ी देर में दूर से भी आ जाएगा और दूर से भी, तो बढ़ता जाएगा, फिर बारिश रुकने के बाद कम भी होता जाएगा। दो हाइड्रोग्राफ होते हैं, एक होता है, अच्छा आइसोक्रोन्स क्या होता है पहले ये कर लेते हैं। आइसोक्रोन्स तो इमेजिनरी लाइन जहां से पहुंचने में पानी को बराबर टाइम लगता है। सपोज यहां से पहुंचने में तीन घंटे लगे, तीन घंटे लगे, तीन घंटे लगे, तीन घंटे लगे, तीन घंटे, तो तीन घंटे का आइसोक्रोन। यहां से पानी यहां पहुंचने में छह घंटे लगे, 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 तो छह घंटे का आइसोक्रोन। आइसोप्लीथ क्या होता है? Same evapotranspiration. आइसोहाइट क्या होता है? Same rainfall. आइसोवेल्स क्या होता है? Same velocity. आइसोबार क्या होता है? Same pressure. लिख दो, एक जगह काम आएगा तुम्हारे, लिखूं कि नहीं? आइसोक्रोन तो ये लिखा है, आइसोवेल मतलब सेम वेलोसिटी, आइसोबार मतलब सेम प्रेशर, आइसोप्लीथ मतलब same evapotranspiration, isohyet means same rainfall, iso Z means कुछ नहीं, अपने मन से बना रहा हूं, कुछ नहीं अपने मन से बना रहा हूं। ओके जल्दी से, जल्दी से। ओके इसके बाद आगे चलें हम तो दो होते हैं, एक होता है फ्लड हाइड्रोग्राफ, एक होता है direct run off hydrograph. Flood hydrograph मतलब सारे पानी का, फ्लड हाइड्रोग्राफ मतलब सारे पानी का, सारे पानी का, जो पानी ऊपर रहा जो पानी नीचे रहा, सारे पानी का मैं हाइड्रोग्राफ बनाऊं, सारे पानी का क्यू वर्सेस टी ग्राफ बनाऊं। और डीआरएच मतलब सिर्फ जमीन से ऊपर वाले का, ग्राउंड लेवल से ऊपर वाले का, above ground level, above ground level flood hydro. और अगर फ्लड हाइड्रोग्राफ में से, फ्लड हाइड्रोग्राफ में सारा पानी, इसमें से जमीन के नीचे वाला माइनस कर दूं बेस फ्लो, तो क्या बचेगा? जमीन के ऊपर वाला, direct run off hydrograph. Flood hydrograph में से सारे पानी में से जमीन के नीचे वाला माइनस कर दूं तो क्या बचेगा? जमीन के ऊपर वाला, दैट इज डीआरएच। अच्छा, डीआरएच का ही एक स्मॉल पार्ट होता है further, unit hydrograph. Unit hydrograph भी जमीन के ऊपर वाला है, यूनिट हाइड्रोग्राफ भी जमीन के ऊपर वाला है, यूनिट हाइड्रोग्राफ भी जमीन के ऊपर वाला है, पर ये जमीन के ऊपर वाला ऐसा हाइड्रोग्राफ है जो सिर्फ जमीन के ऊपर वन सेंटीमीटर बारिश कर रहा है। और डीआरएच वो भी जमीन के ऊपर वाला है, पर हो सकता है ये पांच सेंटीमीटर वाली बारिश का हो, हो सकता है ये दस सेंटीमीटर वाली बारिश का हो, हो सकता है जमीन से ऊपर वाला पंद्रह सेंटीमीटर बारिश का हो। ये यूनिट हाइड्रोग्राफ है, जमीन से ऊपर वाला है लेकिन वन सेंटीमीटर वाला। सौरभ शुक्ला प्रणाम, ठीक है, ये आपको मैंने बता दिया। यूनिट हाइड्रोग्राफ जमीन से ऊपर वन सेंटीमीटर वाला है। ये सब चीजें क्वेश्चन से समझते हैं। अच्छा दोस्तों, कल सबको यहाँ पे आना है इलेवन फिफ्टीन पी एम पर इसी चैनल पर। <clears throat> बिल्कुल शांतु, सबको आना है इसी चैनल पर। लिंक मैंने दे दिया है शांतु आपको, कल लेट नहीं होनी चाहिए। और अभी सबके सब लाइक कर देना भाई, अभी लाइक, लाइक का सिर्फ इतना मोटिव है कि मैक्सिमम लोगों तक जितना लाइक ज्यादा होगा यूट्यूब उसको ज्यादा रिकमेंड करेगा। अभी इतने बच्चे देख रहे हैं, चालीस बच्चे देख रहे हैं दोस्तों, तो कम से कम चालीस में से अभी दस पंद्रह लाइक तो करो भाई। ओके, सब के सब चलो आ जाओ क्वेश्चन पर। हाइड्रोग्राफ को बेटर समझते हैं क्वेश्चन से। एक फोर आवर का यूनिट हाइड्रोग्राफ था, एक हाइड्रोग्राफ मतलब यहाँ पे टाइम और यहाँ पर मीटर क्यूब पर सेकेंड। अच्छा जी, बढ़िया जी। फोर आवर का यूनिट हाइड्रोग्राफ था कैचमेंट का triangular shape with base पर एटी आवर्स, मतलब ट्रायंगुलर था और ये एटी आवर्स पे था। अब भाई देखो चार घंटे बारिश हुई, कहां गया ये, पर पानी अस्सी घंटे तक मिला, पानी अस्सी घंटे तक मिला। कैसे? क्योंकि भाई असली की जिंदगी कैचमेंट बहुत बड़े बड़े होते हैं, एक सौ बीस किलोमीटर स्क्वायर, इतने बड़े बड़े। तो अगर वहां पे कोई पानी की बूंद टपकी है तो उसको पहुंचने में वहां पे तीस चालीस घंटे लग जाएंगे। हो सकता है बारिश चार ही घंटे हुई हो, हो सकता है बारिश चार ही घंटे हुई हो, लेकिन पहुंचने में उसको वहां से वहां तक तीस घंटे लग जाएंगे। समझ रहे हो कि नहीं? इसलिए मैं बोल रहा हूं कि चार घंटे बारिश हुई है लेकिन पहुंचने में उसको लग सकते हैं एक सौ अस्सी घंटे। इसी के बीच हमारे साथ आ चुके हैं गोरखपुर की शान इंद्रजीत जायसवाल सर, जिन्होंने वादा कर दिया है कि आपकी गाड़ी होगी सफेद रंग की और उसके ऊपर होगी लाल रंग की बिंदी, बिंदी नहीं लाल बत्ती, लाल रंग की बिंदी, ओ सॉरी लाल रंग की लाल बत्ती और सफेद रंग की गाड़ी, जो कि होगी लगभग लगभग कुछ इस शेप की। ऐसी होती है क्या एम्बेसडर? और होगी बहुत खतरनाक। मतलब मैं तो एक बार चलाया था, मैं पापा के ड्राइवर की, वो सबसे पहले मैं एम्बेसडर ही चलाया था, पापा को एक कोई ड्राइवर आए थे तो मैं उसमें चलाया था। उसमें शायद जहां तक मेरे को याद आ रहा है दो टाइप के एम्बेसडर आती हैं, शायद पावर स्टीयरिंग है जो भी होगा। तो मेरे को ये पता है कि सर्दियों का मौसम था जब मैं पहली बार गाड़ी चलाया वो वाली, और वो ड्राइवर ही मेरे को सिखा रहे थे, और मेरे को ये पता है कि विद इन दो या तीन राउंड लगाने के बाद मेरे पसीना आ गया था, ऐसे खतरनाक उसका स्टीयरिंग था। और बाद में मेरे को पता चला कि ये पावर स्टीयरिंग वाला है, पता नहीं नॉर्मल वाला तो कैसे आज मेरे को लगता है कि दस किलो का आटा का भार लगा के ही हिलेगा वो। ओके ओके, तो सबके सब एक बार इंद्रजीत सर का स्वागत कर दीजिए, जिन्होंने आपके लिए बोल दिया है कि वो लगवाएंगे आपकी गाड़ी पे लाल बत्ती। तो और उनका सेशन भी है आज है, हाँ आज ही है। ये लाल बत्ती एम्बेसडर गाड़ी पर, ये तो एस्टीम जैसी लग रही है, ठीक है। थोड़ी सी मोटी कर लो इसको, थोड़ी सी ऐसे कर लो और थोड़ी सी ऐसे कर लो, एम्बेसडर लगेगी, ठीक है। इंद्रजीत सर आपका सेशन आज ही है मेरे ख्याल से, आज है, हाँ आज ही, आज, आज है कल है, आज ही है। दस बजे सबको आना है वहां पर, सबको। मैं अभी छोड़ रहा हूं आपको, मैं अभी छोड़ रहा हूं आपको, ये क्वेश्चन कराते ही मैं आपको छोड़ रहा हूं, आप सबको वहां पे आना है दस बजे करंट अफेयर्स के लिए। और मजा कितना आएगा वो आप सबको पता है मेरे से ज्यादा, लेकिन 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 कोई बच्चा अगर सर को अभी तक नहीं क्लास ली है तो आज देख लेना कितना मजा आएगा।
ओके, 10 पीएम पर बिल्कुल। आज से आपसे 16 मिनट बाद, आपसे 5 मिनट बाद आपको छोड़ दूंगा, 10 मिनट रिफ्रेश हो जाइए और तैयार हो जाइए। ओके इंद्रजीत सर, आज बच्चे भी मेरी क्लास में भी कम ही आए हैं, लेकिन एनर्जी में कोई कमी नहीं थी। मैंने बच्चों को वादा किया तुम 40 आओगे, तुम 100 आओगे या तुम 2 आओगे, एनर्जी मेरी उतनी ही रहेगी। चलो अब क्या पूछ रहा है इसमें, द पीक डिस्चार्ज पूछ रहा है, क्यू भी पूछ रहा है, क्यू पी पूछ रहा है, क्यू पी। तो area of hydrograph is equal to volume of water, सारा क्वेश्चन यहीं से होना है। एरिया करते हैं, हाँ, बेस इंटू हाइट, बेस है 80, तो 80 को सेकंड्स में चेंज करोगे, एसआई यूनिट में कन्वर्ट करेंगे 3600 इंटू हाइट है cube is equal to volume of water कितना होगा, area of catchment, area of catchment कितना है 720, एसआई यूनिट में चेंज करेंगे तो 10 की पावर 6, हाइट कितना है, क्योंकि ये यूनिट हाइड्रोग्राफ है, यूनिट तो 1 सेंटीमीटर का, तो 1 सेंटीमीटर का, 1 सेंटीमीटर का कितना होता है भाई, one point zero one metre, point zero one. यहां से बच्चे बच्चे को क्यूपी निकालना आ जाएगा। ओके, बच्चों को निकालना आ जाएगा। अब उसको मैं निकालूं, कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट करूं, उसमें कोई मतलब नहीं है। यहां से आपके पास क्यूपी आ जाएगा, कितना आ रहा है यहां पे क्यूपी आ जाएगा। अब अगर आपके पास 4 सेंटीमीटर की बारिश हुई तो जब 1 सेंटीमीटर को तो मेरा पुराना आंसर क्यूपी आ गया, सपोज मैं मान लेता हूं अल्फा आया ये, सपोज मैं अल्फा मैं निकाल के नहीं दिखा रहा हूं, टाइम वेस्ट की बात करनी है, बी बता रहे हैं 50 आ गया, चलो 50 आ गया, तो 1 सेंटीमीटर के लिए वैल्यू 50 आया। यहाँ पे 4 सेंटीमीटर गिरी और लेकिन हर घंटे 0.1 सेंटीमीटर नीचे जा रही थी, तो 4 घंटे में कितनी बचेगी, हर घंटे 0.1 मिलीमीटर मतलब 0.1 सेंटीमीटर, तो कितनी बची जमीन के ऊपर 3.6। तो 1 सेंटीमीटर के लिए अगर आपके पास 50 पीक है तो 3.6 के लिए कितनी होगा, 3.6 इंटू 50, पांच छके तीस, पांच तिया पंद्रह, अट्ठारह, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी आ गया। एक के लिए 150 तो 3.6 के लिए 180। लेकिन उसने पूछा फ्लड हाइड्रोग्राफ का, और फ्लड हाइड्रोग्राफ क्या बताया था मैंने, फ्लड हाइड्रोग्राफ होता है टोटल पानी, तो डीआरएच जमीन के ऊपर वाला भी नीचे वाला भी, तो 180 भी और जमीन के नीचे कितना गया 30, वो भी, तो 210 हो जाएगा, 210 हो जाएगा। इस तरीके से क्वेश्चन करना है। पीडीएफ मिलेगी सिविल बाय अभिनव सर पर, ये होमवर्क कर लेना। पीडीएफ कहां मिलेगी, यहां पर भाई, सिविल बाय अभिनव सर पर, सिविल बाय अभिनव सर पर। ओके, और कल मिलूंगा अब मैं आपको 10 बजे है इंद्रजीत सर के सर क्लास, और ये मेरा लिंक है जिसको अभी लाइक कर देना सबके सब। ये है कल ग्यारह सवा ग्यारह की क्लास, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये हाइड्रोलॉजी का सेशन पसंद आया होगा, और अब आप सब जाएंगे इंद्रजीत सर की क्लास में आपसे 13 मिनट बाद, जहां पे करंट अफेयर्स होगा बेहतरीन तरीके से। ओके, ह्यूमिडिटी किसमें आएगा, ह्यूमिडिटी है आपके पास एक्चुअल वेपर प्रेशर के तरीके से, इवेपोरेशन में आना चाहिए। ओके, तो थैंक यू दोस्तों, उम्मीद करता हूं पसंद आया होगा आप सेशन। मैं अभिनव नेगी आपसे लेता हूं अब विदा, और मैं अभिनव नेगी आपसे मिलूंगा अब कल रात को सवा ग्यारह बजे इसी यूट्यूब चैनल पर विद द सेशन, उन 3 घंटों में कैसे मैक्सिमम आउटपुट लाना है। ओके, थैंक यू दोस्तों, टेक केयर।